Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा जीएसटी का रिवीजन स्टार्ट करते हैं ऑन ITC. यस, ये ITC का थर्ड लेक्चर है जिसमें बचा हुआ सेक्शन 18 हम कंप्लीट करेंगे और साथ साथ में यहाँ पे पेमेंट ऑफ टैक्स ये भी रिवाइज करेंगे। तो इस मिशन संभव में आपका स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे mission Sambhav chapter chart revision series मैं ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका हूँ, लगभग सिक्स टू सेवन लेक्चर्स हो चुके हैं। और अगर इसका इस मिशन संभव का प्लेलिस्ट आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा। सारी प्लेलिस्ट मैंने दी है अमेंडमेंट्स की, क्वेश्चन एंड डिस्कशन की और मिशन संभव की, तो ये डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा। तो चलिए आज जो है बचा हुआ ITC चैप्टर को कंप्लीट करते हैं और एक नया चैप्टर पेमेंट ऑफ टैक्स इसको भी देखते हैं। So are you ready, yes और नो? हाँ, एक बात ये बता दूं कि आपको जो है यहाँ पे <clears throat> अगर आप मिशन संभव का शेड्यूल फॉलो कर रहे हो, आ, अच्छा आपको नहीं पता शेड्यूल क्या होता है, तो आपको मिशन संभव के लिए सब्सक्राइब करना है। इसके लिए मेरा पहला लेक्चर जरूर देखना, उसमें मैंने बहुत क्लियरली बताया हुआ है कि आपको किस तरह से सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना है और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दी है। सारे updated material for mission Sambhav okay आपका सब्सक्राइब होने के बाद आपके लॉगिन में जो है दे दिया जाएगा। तो देर की इस बात की, फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये मिशन संभव के लेक्चर्स आपको अच्छे लग रहे होंगे तो ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा, साथ साथ में लाइक करो और कमेंट्स भी दो। तो दोस्तों यहाँ पे आ, अगर आप मिशन संभव का शेड्यूल फॉलो कर रहे होगे तो अब इसके बाद आपका टेस्ट रखा हुआ है। टेस्ट पेपर आपके लॉगिन में डाल दिया जाएगा और उसकी आंसर शीट दो दिन बाद डाल दी जाएगी। तो मैं यही चाहूँगा कि इस शेड्यूल के हिसाब से अगर आप आ, पढ़ते हो तो टेस्ट पेपर जो है खुद सॉल्व करने की कोशिश करो और सेल्फ इवेल्युएट करो। उसकी आंसर शीट भी मैं यहाँ पे शेयर कर दूंगा। तो चलिए आज का रिविजन सेशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे तो हमने देखा इनपुट टैक्स क्रेडिट, ये चैप्टर हमने स्टार्ट कर दिया था। आ, चलिए, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट ये चैप्टर हमने स्टार्ट कर दिया था। उसके बाद में ब्लॉक क्रेडिट का डिस्कशन हो गया था, अपोर्शनमेंट ऑफ ITC इस पे डिस्कशन हो गया था। लेकिन अब इसमें एक अमेंडमेंट जो आपके एग्जाम के लिए हुई है वो ये हुई है कि सेक्शन 17(3 में जो एग्जाम सप्लाई की डेफिनेशन है, क्योंकि अगर आपका सप्लाई एग्जाम सप्लाई होगा तो आपको ITC नहीं मिलते हैं या ई बाय एफ के रेशियो में आपको ITC रिवर्स करने पड़ते हैं। तो जब आप एग्जाम सप्लाई की वैल्यू लोगे और ई की वैल्यू लोगे तो ये सिचुएशन में उन्होंने एक एंट्री ऐड कर दी। <clears throat> ओके, और वो एंट्री क्या ऐड किया देखो, supply warehouse goods to any person before clearance for home consumption, जो शेड्यूल थ्री और एंट्री एंट्री एट ए में कवर्ड है, शेड्यूल थ्री और एंट्री एट ए में कवर है यहाँ पे। तो क्या होगा देखो, एक चीज समझ लो, यहाँ पे ITC में ब्लॉक क्रेडिट तभी है जब आपका आउटवर्ड सप्लाई एग्जम्प्ट है। आई रिपीट, आपका आउटवर्ड सप्लाई एग्जम्प्ट होगा तो ही वो ब्लॉक क्रेडिट में कवर किया जाएगा। नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर आप यहाँ समझते हो तो अगर आपका सप्लाई शेड्यूल थ्री वाला है और वो शेड्यूल थ्री वाले की एक्टिविटी शेड्यूल थ्री वाले की एक्टिविटी एग्जाम सप्लाई के डेफिनेशन में नहीं आती है तो आपको ITC मिल जाएगा। सर थोड़ा और क्लैरिफाई करो। <clears throat> एग्जाम्पल के तौर पे ओके, यहाँ पे आ, जैसे यहाँ जैसे शेड्यूल थ्री वाली दो एक्टिविटी आती है, एक है sale of land and building जो शेड्यूल थ्री में कवर है, और दूसरा है अभी जो अभी ऐड किया उन्होंने warehouse sale before clearance, custom bonded warehouse sale जो हुआ बिफोर क्लियरेंस, अगर आप सेल करते हो तो वो एक्टिविटी उन्होंने एग्जाम सप्लाई में लाई की। तो मतलब क्या है कि शेड्यूल थ्री वाले ये दो activity, okay, sale of land and building और दूसरा वेयर हाउस सेल अगर होता है कस्टम बॉन्डेड वेयर हाउस में <clears throat> तो वो उन्होंने एग्जाम लाया। मतलब क्या मैसेज दिया, मतलब ये है कि ये दो ट्रांजैक्शन में जो भी इनपुट्स कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विसेज यूज हो गए उसके आईटीसी नहीं मिलेंगे, या फिर रूल 42 43 के हिसाब से अपोर्शन किए जाएंगे ओके इस एक्टिविटी के लिए। अब इसके अलावा जो शेड्यूल थ्री की एक्टिविटी है, इसके अलावा शेड्यूल थ्री की कौन सी एक्टिविटीज है, जैसे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय, कोर्ट ट्रिब्यूनल या फ्यूनरल ब्यूरल क्रिमिटोरियम, या फिर यहाँ पे पैरा सेवन की एक्टिविटी, नहीं सॉरी ये, ये एंट्री सेवन, हाँ एंट्री एट है, पैरा सेवन की activity non taxable to non taxable territory या हाई सी सेल। अगर हम देखें यहाँ पे तो यहाँ ये सारी एक्टिविटी जो है ये एग्जाम में नहीं है। तो इवन दो वो शेड्यूल थ्री की एक्टिविटी है, even though not treated as supply है, पर उसमें यूज होने वाला इनपुट्स कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस के आपको आईटीसी मिलेंगे। जैसे जैसे अगर हमने in the course of employment employee को परक्विजिट्स दिए, सुनना, in the course of employment employee को परक्विजिट्स दिए तो वो परक्विजिट्स जो हमने परचेज किए उसके आईटीसी मिल सकते हैं अगर वो ब्लॉक क्रेडिट में नहीं होगा। आई रिपीट, अगर वो ब्लॉक क्रेडिट में नहीं होगा तो उसके आईटीसी आपको मिल सकते हैं। ओके, और एग्जाम सप्लाई से दो चीजें आपको एक्सक्लूड करनी पड़ेगी। जब आप ई बाय एस निकालोगे तो ई निकालते वक्त इंटरेस्ट और डिस्काउंट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट, वो आपको ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट जो है आपको एक्सक्लूड करना पड़ेगा, एग्जाम में कंसीडर नहीं होगा एक्सेप्ट अगर वो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगा तो, और ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट जो है वो आपको इंक्लूड करना पड़ेगा। अब देखो ये शेड्यूल थ्री की एक्टिविटी जो वेयर हाउस सेल है इसकी वैल्यू क्या ली जाएगी, तो इसकी वैल्यू जब आप ई में लोगे, क्योंकि अब वो एग्जाम सप्लाई में आ गया, अगर वो एग्जाम सप्लाई में आ गया और वैल्यू ई में अगर आप लोगे ओके, तो वो केस में वैसा ही गुड्स अगर ड्यूटी फ्री शॉप पे सेल किया जाए, ड्यूटी फ्री शॉप पे अगर वैसा ही गुड्स सेल किया जाए तो जो उसकी वैल्यू होगी वो वैल्यू आपको उस वेयरहाउस गुड्स के ट्रांजैक्शन की वैल्यू लेनी पड़ेगी और उसका प्रोपोर्शनेट आईटीसी आपको ब्लॉक करना पड़ेगा। चलिए ये एक पॉइंट, बस इतनी छोटी सी अमेंडमेंट आईटीसी चैप्टर में रूल 42 43 रीड विद सेक्शन 73 में हुई है। ओके, बाकी तो बहुत अच्छे से डिस्कशन हमने लास्ट सेशन में कर लिया। अब आते हैं सेक्शन 18 पे। अब आते बेटा ओके सेक्शन 18 पे। 18 का जो है हमने 18.1 डिस्कस कर लिया था, 18.3 डिस्कस कर लिया था, ठीक है। अब ओके यहाँ पे 18.4 और 18.6 ये डिस्कस कर लेते हैं।
ठीक है, तो 18.4 में हाँ, अब 18.4 क्या कहता है, reversal of credit in special cases, मतलब ये उल्टा स्विचिंग है, जिसको मैं कहता हूँ उल्टा स्विचिंग। ये उल्टा स्विचिंग क्या होता है, देखो एक होता है नॉर्मल स्विचिंग, मतलब पहले आप अनरजिस्टर्ड थे, रजिस्ट्रेशन में आए, कंपोजिशन स्कीम में थे, नॉर्मल में आए, एग्जम्पशन में थे, नॉर्मल में आए, तो आपको स्टॉक का ITC दे दिया गया। अनरजिस्टर्ड के केस में आपको इनपुट का दिया गया, बाकी केस में इनपुट्स और कैपिटल गुड्स का 5% रिड्यूस करके दिया गया, तो आपको क्रेडिट अलाउ किया गया। अब ये उल्टा स्विचिंग है। उल्टा स्विचिंग मतलब क्या, मतलब आप जो है यहाँ पे नॉर्मल स्कीम में थे, कंपोजिशन में एंटर हो गए, नॉर्मल टू कंपोजिशन में चले गए, या आप टैक्सेबल सप्लाई में थे, एग्जाम में चले गए, या फिर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में अगर मैं यहाँ पे डायग्राम लूँ, उल्टा स्विचिंग होता है तो कॉन्सेप्ट को समझ लो यहाँ पे, तो वो कॉन्सेप्ट को यहाँ मैंने एक डायग्राम लिए है, यहाँ लिए, हाँ चलो गलती से यहाँ कॉपी होगी, चलो यहाँ ले लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप पहले नॉर्मल स्कीम में थे और बाद में कंपोजिशन में चले गए, ओके, 1 अप्रैल से आप कंपोजिशन में चले गए, एग्जम्पशन में चले गए या अनरजिस्टर्ड हो गए। तो जब आप नॉर्मल में थे तो आपने इनपुट कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस का क्रेडिट लिया होगा, ITC लिया होगा, आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में वो क्रेडिट जमा हो रहा होगा। तो अब आप ओके ऐसे स्कीम में जा रहे हो जहां ITC नहीं मिलते, तो अब आप अगर फर्स्ट अप्रैल से ऐसे स्कीम में जा रहे हो जहां ITC नहीं मिलते तो आगे तो नहीं मिलेंगे। But what about stock, stock का क्या होगा? तो ये स्पेशल केस कवर करता है सेक्शन 18(4)। और 18(4 क्या कहता है? 18(4 ये कहता है कि अगर ओके यहाँ पे जिस दिन भी आप स्विच हुए उसका जो प्रीसीडिंग डे होगा, सुनना मेरी बात ध्यान से, जिस दिन भी आप स्विच हुए उसका जो प्रीसीडिंग डे होगा, यानी 1 अप्रैल तो 31 मार्च आपका प्रीसीडिंग डे होगा, उस दिन आपका इनपुट का स्टॉक निकाला जाएगा। Input lying in stock, semi finished goods and finished goods, ये स्टॉक निकाला जाएगा, प्लस ओके उसका प्रोपोर्शनेट ITC निकाला जाएगा, और कैपिटल गुड्स का एज पर फॉलोइंग फॉर्मूला, एक फॉर्मूला नीचे बताऊंगा, यहाँ 5% वाला क्राइटेरिया मत अप्लाई करना, या उल्टा स्विचिंग में गवर्नमेंट ने एक फॉर्मूला दिया है रूल्स में, वो रूल का फॉर्मूला हम कंसिडर करेंगे। तो आपका इनपुट का स्टॉक का ITC निकाला जाएगा, कैपिटल गुड्स के स्टॉक का ITC निकाला जाएगा, दोनों का ITC निकाल के लेट्स अज्यूम, मैं दो सिचुएशन अज्यूम करता हूं, आपने इनपुट्स का स्टॉक का और कैपिटल गुड्स का प्रोपोर्शनेट ITC निकाला गया। अगर यहाँ पे उसका इनवॉइस अवेलेबल होगा, अगर उसका इनवॉइस अवेलेबल नहीं होगा तो आज की करंट मार्केट प्राइस पे, सुनना ये बहुत पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अगर उसके इनवॉइसेस अवेलेबल है तो प्रोपोर्शनेट ITC आपने निकाल लिया, अगर इनवॉइसेस अवेलेबल नहीं है तो आज की करंट मार्केट प्राइस पे जितना जीएसटी लगता है उतना जीएसटी के बेसिस पे आपने कैलकुलेट कर लिया। ओके, ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे केस में लेट्स अज्यूम उसका ITC का इनपुट और कैपिटल गुड्स का मिला के उसका स्टॉक का प्रोपोर्शनेट ITC आया 12 लैक्स, या दूसरी केस अज्यूम उसका प्रोपोर्शनेट ITC है 6 लैक्स। तो अब ओके 31 मार्च को ध्यान सुनिएगा, 31 मार्च को अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में बैलेंस 10 लाख होगा और केस टू आपके केस टू यहाँ पे 10 लाख दो ले रहा हूं मैं, दो सिचुएशन में क्या होगा समझ लो। पहली सिचुएशन में आपके ITC के, अ, क्रेडिट लेजर में ओके यहाँ पे 10 लाख का बैलेंस है और आपका जो रिवर्सल आ रहा है, क्योंकि ये ITC आपको अब रिवर्स करना पड़ेगा, तो केस वन में आपका रिवर्सल आ रहा है 12 लैक्स, तो ऐसे केस में आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में बैलेंस है 10 लाख, रिवर्सल आ रहा है 12 लैक्स, तो पहले आप जो है इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर पूरा अमाउंट से डेबिट कर दोगे, यानी 10 लाख से डेबिट कर दोगे। अब 2 लाख जो एक्स्ट्रा रिवर्सल आया वो आपको पे करना पड़ेगा और वो आपको यहाँ पे जीएसटी या थ्री बी में कैश लेजर के थ्रू पे करना पड़ेगा, कैश लेजर के थ्रू पे करना पड़ेगा, क्योंकि आपको रिवर्स करने 12, आपके रिवर्सल में रिवर्स या पे करने हैं, आपके रिवर्सल में डेबिट 10 लाख कर दिया, बाकी का 2 लाख आपको पे करना पड़ेगा। ओके, तो ये एक ऑप्शन है। ओके, यहाँ पे आपको दूसरी केस क्या है, दूसरी यहाँ पे वो कह रहे हैं ऑप्शन नहीं, ओके सेकंड केस है कि समझ लो आपका प्रोपोर्शनेट ITC 6 लाख ही है। ओके, यानी इनपुट्स और कैपिटल गुड्स का प्रोपोर्शनल ITC 6 लैक्स आया, तो ये जो 6 लैक्स है ये और आपके क्रेडिट लेजर में बैलेंस 10 लाख है, तो वो 6 लैक्स रिवर्स कर दो। अब रिवर्स करने के बाद अब बैलेंस बच गया, क्योंकि रिवर्सल कम आया तो बैलेंस बच गया, तो ये बैलेंस लैप्स हो जाता है, कैन not be carry forward. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर रिवर्सल एक्स्ट्रा होगा तो आपको कैश लेजर से पे करना पड़ता है, अगर रिवर्सल आपका जो है कम होगा तो आपका इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का बैलेंस लैप्स कर दिया जाएगा। नाउ अब यहाँ कैपिटल गुड्स का प्रोपोर्शनेट ITC कैसे निकाला जाएगा, यहाँ पे 5% वाला क्राइटेरिया मत लगाना। लेते टाइम जैसा सेक्शन 18(1 की सिचुएशन होगी, 2 की होगी, तो हम लेते टाइम ओके हम जो है पूरा यहाँ पे, अ, कैपिटल गुड्स का स्पेशली कंपोजिशन स्कीम में और एग्जम्पशन में ओके जो ITC है माइनस फाइव परसेंट पर क्वार्टर के हिसाब से लेते हैं। पर यहाँ पे उन्होंने क्या कहा, यहाँ पे उन्होंने कहा कि आपको प्रोराटा बेसिस पे रिमेनिंग यूजफुल लाइफ का निकालना पड़ेगा। समझ लो, अज्यूम करो कि आपकी कैपिटल गुड्स जो यूज किया ओके आपने 4 years 6 months 15 days use किया। एक बार फिर से आपने कैपिटल गुड्स यूज किया 4 ईयर्स 6 मंथ्स 15 डेज, तो वो 15 डेज राउंड अप करके, यानी यानी पार्ट ऑफ द मंथ होगा तो उसको राउंड अप कर लेना और अपर साइड में राउंड अप करके 4 ईयर्स 7 मंथ कर लेना। तो अब आपके कैपिटल गुड्स की लाइफ आपको 5 ईयर्स अज्यूम करनी पड़ेगी। तो अगर आप कैपिटल गुड्स की लाइफ 5 ईयर्स अज्यूम करते हो ओके, तो उसमें से 4 ईयर्स 7 मंथ्स चले गए, तो आपकी रिमेनिंग यूजफुल लाइफ कितनी बची, 5 मंथ्स बची। तो अगर रिमेनिंग यूजफुल लाइफ 5 मंथ्स बची तो अब आपको कैपिटल गुड्स का जो है ओके यहाँ पे रिवर्सल निकालना पड़ेगा। तो कैपिटल गुड्स का रिवर्सल कैसे निकालना पड़ेगा, समझ लो अज्यूम दैट कैपिटल गुड्स का ITC 10 लाख है, तो आपका 10 लाख इंटू बचा हुआ 5 मंथ्स डिवाइडेड बाय 60, तो इतना आपका रिवर्सल आएगा कैपिटल गुड्स का। आई होप ये फॉर्मूला आपको समझा होगा और इस फॉर्मूले के बेस पर जब उल्टा स्विचिंग होगा तो आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो ऐसे सिचुएशन में देखो बेटा वो क्या कहते हैं, यहाँ पे वो कहते हैं amount to be reverse is equivalent to ITC on input capital goods. Okay, input stock में होगा, सेमी फिनिश गुड्स में होगा या फिनिश गुड्स में होगा या कैपिटल गुड्स होगा, तो आपको प्रो राटा बेसिस पे करना पड़ेगा जिसकी लाइफ जो है 5 इयर्स मानी जाएगी। प्रो राटा बेसिस कैसे निकाला जाएगा, 4 ईयर्स 6 मंथ्स 15 डेज होगा तो उसको यहाँ पे 4 ईयर्स 7 मंथ्स हो गए, मतलब आपकी रिमेनिंग यूजफुल लाइफ 5 मंथ्स हो गया। ओके, तो जो भी ITC into 5 divided by 60 लेना पड़ेगा।
अगर रिवर्सल जो है इनवॉइस अवेलेबल है तो ठीक, नहीं तो आपको मार्केट प्राइस पे, आपको मार्केट प्राइस पे रिवर्सल करना पड़ेगा। और reversal of ITC shall be calculated separately for CGST, SGST और आईजीएसटी। ओके, हाँ, आपको इंडिविजुअल सीजीएसटी का अलग रिवर्सल, एसजीएसटी का और आईजीएसटी का अलग रिवर्सल कैलकुलेट करना पड़ेगा। And reversal amount will be added to output tax liability and detail to be furnish in ITC 03। तो इस तरह से आपको रिवर्सल करना है उल्टा स्विचिंग में तीनों केसेस में। तीनों मतलब आप नॉर्मल से कंपोजिशन में जाते हो, नॉर्मल से एग्जम्पशन में जाते हो, या आप रजिस्टर से अनरजिस्टर में जाते हो। और आपको अगर ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा तो देर की इस बात की, ठोको लाइक। ओके, तो भाई साहब ओके, यहाँ पे कमेंट जरूर देना, आपकी कमेंट्स मुझे मोटिवेट करती रहेगी। चलिए अब आते हैं 18.6 पे, reversal of credit on supply of capital goods plant and machinery on which ITC has been taken. तो ये जो है कि अगर आपने कैपिटल गुड्स या प्लांट एंड मशीनरी, यानी ये स्पेशली जो 18.6 है कैपिटल गुड्स और प्लांट एंड मशीनरी को अप्लीकेबल है। कैपिटल गुड्स और प्लांट एंड मशीनरी को अप्लीकेबल है का मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि यहाँ पे अगर आपने कोई कैपिटल गुड्स का ITC ले लिया होगा या आपने प्लांट एंड मशीनरी का ITC ले लिया होगा और आप उसको फिर सप्लाई कर रहे हो, मतलब सिंपल लेमैन लैंग्वेज में सेकेंड हैंड कैपिटल गुड्स आप अगर बेच रहे हो, तो अगर आप सेकेंड हैंड कैपिटल गुड्स बेच रहे हो तो वो केस में आपको जो अमाउंट पे तो करना पड़ेगा, क्योंकि आप कैपिटल गुड्स बेच रहे हो, सप्लाई कर रहे हो, तो जीएसटी तो आएगा। पर गवर्नमेंट क्या कहती है, जीएसटी हम ट्रांजेक्शन वैल्यू पे नहीं लेंगे। ओके, ये एक 18.6 कहता है कि जब आपने ऐसा capital goods plant and machinery जिसके ITC आपने ले लिए है, जिसके ITC आपने ले ली है, तो आपको रिमूवल के वक्त कितना पे करना पड़ेगा? तो आपको रिमूवल के वक्त ITC minus five percent पर क्वार्टर या पार्ट दे रहा हूं। ओके, मतलब जो ITC लिया माइनस फाइव परसेंट पर क्वार्टर या पार्ट दे रहा हूं आपको उतना, या फिर GST on transaction value whichever is higher, whichever is higher. तो गवर्नमेंट चालाक है, अगर तुमने ट्रां, कम ट्रांजैक्शन वैल्यू में बेचा तो आपका ITC माइनस फाइव फाइव परसेंट का ज्यादा होगा तो उतना देना पड़ेगा, क्योंकि आप ITC तो पूरा ले चुके हो, इसलिए हम पर क्वार्टर का पांच परसेंट का बेनिफिट देकर कैलेंडर क्वार्टर लेना पड़ेगा, नो डाउट, पर, पर क्वार्टर का आपको फाइव परसेंट का बेनिफिट देकर जो ITC बचा उतना लेंगे, या आपकी ट्रांजेक्शन वैल्यू ज्यादा होगी और जीएसटी अमाउंट ज्यादा होगा तो उतना लेंगे, विच एवर इज हायर। तो गवर्नमेंट यहाँ बड़ी चालाक है। और उसके बाद में refractory bricks, mould, dies, jigs और फिक्सर हो गए, तो ऐसे केस में ये जो फाइव परसेंट वाला है वो अप्लाई नहीं होगा। अगर मोल्ड, डाइज, जिग्स और fixtures as a scrap, as a scrap sale होता है तो सिर्फ उसकी जो ट्रांजैक्शन वैल्यू होगी स्क्रैप की उस पर ही आएगा, वहां ये फाइव परसेंट वाला क्राइटेरिया एप्लीकेबल नहीं होगा। तो इस तरह से दोस्तों यहां पे जहां तक देखा जाए तो हमने ITC चैप्टर लगभग सारी प्रोविजन बहुत अच्छे से कवर कर लिया है, और देखो पूरा ITC चैप्टर हमारा अच्छे से रिवाइज हो गया है। आपको मजा आया होगा तो यस बेटा क्या करना है आपको पता है। तो चलिए यहाँ पे हमारी ITC की प्रोविजन खत्म होती है।
चलिए दोस्तों, तो अब स्टार्ट करते हैं यहाँ पे पेमेंट ऑफ टैक्स का complete chart revision. Are you ready? <laughs> चलिए, तो इसमें मेनली जो आपको पेमेंट ऑफ टैक्स में पढ़ने हैं तीन लेजर, वो है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर और तीसरा इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर। ओके, तो ये तीन लेजर आपको पढ़ना है। Electronic cash ledger, electronic cash ledger में ओके पैसा कैसे डिपॉजिट होता है और उसके बाद में उसका यूटिलाइजेशन कौन से पर्पस के लिए होता है। तो पैसा जो आप डिपॉजिट कर सकते हो, यानी आपका जो भी टैक्स लाइबिलिटी आएगा, टैक्स लाइबिलिटी में से आपको आईटीसी यूज करने पड़ेंगे, मतलब आपका इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर यूज करना पड़ेगा और इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर यूज करने के बाद जो बैलेंस रहेगा वो कैश लेजर से आप पे करोगे। पर कैश लेजर में पैसा कैसे आएगा? तो कैश लेजर में पैसा जो है इंटरनेट बैंकिंग, उसके बाद में यूपीआई, आईएमपीएस से debit card, credit card, NEFT, RTGS, okay आप पे कर सकते हो, जिसकी चालान होगी, हाईलाइट करो पीएमटी जीरो सिक्स चालान। इस मोड से आप पैसा चा, चालान के थ्रू पे करोगे और चालान से पेमेंट होने के बाद ओके आपका जो पैसा आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जमा हो जाएगा। अब इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर कौन कौन से पर्पस के लिए यूज हो सकता है? कैश लेजर कौन कौन से पर्पस के लिए यूज हो सकता है? तो ये कभी कभी एक दो मार्क के लिए एमसीक्यू में आ सकता है। तो आपका electronic cash ledger output tax जो भी आपका होगा टैक्स पेमेंट के लिए, इंटरेस्ट के लिए, पेनल्टी के लिए, फीस या एनी अदर अमाउंट पेबल होगा, ओके तो कोई भी आपका अमाउंट पेबल होगा तो उसके लिए यूज हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर। ओके, यहाँ पे <clears throat> special payment mode for OIDR online money gaming. Okay, तो ये केस में देखो यहाँ <clears throat> जस्ट मिनट, जस्ट मिनट बेटा, वो कभी कभी चार्ट ओपन नहीं हो पाता इसलिए मैं स्क्रीन में कर रहा हूँ, थोड़ा डिस्टर्ब हो सकता है, पर ये पता नहीं कभी कभी वो चार्ट जो है रिज्यूम पूरा नहीं हो पाता है, जूम नहीं हो पाता है। तो special payment made for OIDR online money gaming, ये उन्होंने अभी ऐड किया और उन्होंने कहा a person is providing OIDR service to NTOR और online money gaming services to any person in India are permitted to make their payment through internet money transfer system of SWIFT network. मतलब देखो, अगर OIDR सर्विस प्रोवाइडर इंडिया के बाहर है, I repeat, OIDR service provider India के बाहर है और रिसिपिएंट इंडिया में है, और अभी एक और उन्होंने ऐड किया online money gaming, online money gaming वाला इंडिया के बाहर होगा और रिसिपिएंट इंडिया में है, तो जो बाहर वाला है, ओके सेक्शन 14 ए उन्होंने ऐड किया आईजीएसटी एक्ट में, उसको इंडिया में आके पे करना पड़ेगा या उसको अपना रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट करना पड़ेगा। ओके, अगर वो इंडिया में पे कर रहा है तो ये जो नेटवर्क दिया है उन्होंने, okay international money transfer system SWIFT network, इसके थ्रू वो पे कर सकता है। ये छोटा सा क्लॉज उन्होंने यहाँ पे ऐड किया है, ठीक है।
चलो अब अब नीचे आ जाते हैं तो टैक्स पेमेंट चालान, तो टैक्स पेमेंट चालान पे अगर हम आते हैं तो आपकी चालान जो है आप यहाँ पे ओवर द काउंटर, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ओवर द काउंटर क्या हम पे कर सकते हैं, क्या पे कर सकते हैं ओनली टेन थाउजेंड, लेकिन इसके तीन एक्सेप्शंस हैं। एक है government department, okay, proper officer, PO मतलब प्रॉपर ऑफिसर या other authorised proper officer to recover the outstanding due from any person registered or not, and during investigation information enforcement activity अगर कोई रिकवरी होती है तो। इन सिंपल वर्ड यहाँ पे अगर आपकी आउटस्टैंडिंग रिकवरी होती है बाय ऑफिसर या इन्वेस्टिगेशन या एनफोर्समेंट में, तो ऐसे सिचुएशन में ओवर द काउंटर आप दस हजार से भी ज्यादा पे कर सकते हो। तो ये एक्सेप्शन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ओवर द काउंटर हम सिर्फ टेन थाउजेंड पे कर सकते हैं, ओके, लेकिन उससे ज्यादा पे करना है तो ये तीन केसेस में ही पे कर सकते हो। ओवर द काउंटर मतलब आप ऑनलाइन नहीं पे कर रहे हो, आप NEFT, credit card, debit card या कोई भी ऊपर जो दिए मोड है उससे पे नहीं कर रहे हो, आप बैंक में जाके काउंटर पे कैश दे रहे हो, तो वो सिर्फ दस हजार तक दे सकते हो, बाकी यहाँ पे एक्सेप्शन है। आपकी चालान फिफ्टीन डेज तक वैलिड रहेगी। अगर कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन पे करना चाहता है तो उसका ओके टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर के थ्रू पे किया जाएगा। नाउ यहाँ पे अगर आपका पैसा या सक्सेसफुली क्रेडिट हो गया तो आपका सीआईएन जनरेट होगा, आपका यहाँ पे सीआईएन जनरेट किया जाएगा जो 18 डिजिट का होगा। On receipt of CIN from collecting bank the same amount is credited to e cash ledger. If CIN is not generated तो आप जो है यहाँ पे पीएमटी जीरो सेवन में कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। Okay, date of credit to government account is deemed to be a date of payment, मतलब जिस दिन गवर्नमेंट अकाउंट में पैसा जाएगा उस दिन पे होगा, ये माना जाएगा। ओके, तो ये कुछ चालान के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने देखे। ओके, अदर एस्पेक्ट्स ऑफ चालान, तो अदर एस्पेक्ट ऑफ चालान में CPI, CPIN stand for common portal identification number, short note आ सकती है। सीपीआईएन यानी क्या, तो CPIN stand for common portal identification number, मतलब क्या, मतलब जब आप यहाँ पे पोर्टल पे जाते हो और पीएमटी जीरो सिक्स चालान ओपन करते हो तो हर चालान को एक रेफरेंस नंबर आता है, उस रेफरेंस नंबर को सीपीआईएन कहते हैं। Okay, common portal identification number, portal वो चालान को एक नंबर देता है, आइडेंटिफिकेशन नंबर देता है। It is created for every challan successfully generated. वो 14 डिजिट का यूनिक नंबर होता है। ओके, मतलब वो जैसे आपने चालान ओपन किया वहां एक नंबर असाइन हो जाता है बाय पोर्टल। उसके बाद में सीपीआईएन जो है remains valid for 15 days. CIN इसके ऊपर शॉर्ट नोट आ सकती है। It stand for challan identification number. जैसे ही आप जो है आपके बैंक के थ्रू पे कर देते हो तो पेमेंट होने के बाद आपका, आपके चालान पे एक सीआईएन जनरेट होता है, ये प्रूफ ऑफ पेमेंट होता है। ओके, और ये सीआईएन जनरेट होना बहुत जरूरी है। अगर सीआईएन जनरेट हुआ तो ये माना जाता है कि आपने पेमेंट कर दिया। It is generated by authorized bank या RBI when payment is actually received by such authorized bank और RBI and credited in relevant government account. Okay, it is indication of successful payment of account. या ओके, यहाँ पे आपका सक्सेसफुल पेमेंट हो गया, ये सीआईएन बताता है। CIN is communicated, okay, CIN is communicated by authorized bank to a taxpayer as well as GSTN, और ये 18 डिजिट का होता है जिसमें 14 डिजिट आपके सीपीआईएन होते हैं और 4 डिजिट आपका बैंक कोड होता है। तो इस तरह से सीआईएन पे एक आधी शॉर्ट नोट पूछी तो वो मैंने कवर कर लिया है। हाँ, utilization of major head and minor head, okay, इस कॉन्सेप्ट को समझ लो। Utilization of major and minor head.
अब समझ लो यहाँ पे वो कहना क्या चाहते हो, सेक्शन 14, यहाँ सेक्शन 49 पीएमटी 09 चालान, ओके, ये थोड़ा कॉन्सेप्ट को समझ लेना। यहाँ पे वो ये कहना चाहते हैं कि समझ लो आपके कैश लेजर में अलग अलग हेड होते हैं। आपके कैश लेजर में एग्जाम्पल के तौर पे हम ऐसा ले लेते हैं कि मेजर हेड जो है, ओके, मेजर हेड जो है वो आईजीएसटी, उसके बाद में सीजीएसटी, उसके बाद में एसजीएसटी और उसके बाद में सेस। और माइनर हेड जो होते हैं, ओके, आपके कैश लेजर ऐसा दिखता है। माइनर हेड में ओके आपका होता है tax, okay, tax, interest, penalty, late fee और अदर, अदर ड्यूज, इस तरह से होता है। तो आपका अब समझ लो आपने पैसा डिपॉजिट कर दिया, ओके, आपने टैक्स में पैसा डिपॉजिट कर दिया दस हजार रुपए, इंटरेस्ट में दो हजार रुपए, ओके, और ये आपने पैसा डिपॉजिट किया आपके कैश लेजर में, आपके कैश लेजर में पैसा डिपॉजिट किया। मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ कैश लेजर की। ओके, सीजीएसटी का, सीजीएसटी का ट्वेंटी थाउजेंड आपने डिपॉजिट किया, एसजीएसटी का थर्टी थाउजेंड आपने डिपॉजिट किया, ओके, और लेट फी में समझ लो वन थाउजेंड डिपॉजिट किया। तो ये आपने पीएमटी जीरो सिक्स चालान से पैसा आपके कैश लेजर में डिपॉजिट कर दिया। फिर, फिर आपकी लायबिलिटी जो है वो आपकी लायबिलिटी समझ लो यहाँ पे इस मंथ में आईजीएसटी की आई नहीं, आपकी लायबिलिटी इस मंथ में सीजीएसटी की, और सीजीएसटी की आपकी लायबिलिटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, ओके, ये आपका आउटपुट टैक्स है, और एसजीएसटी की लायबिलिटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। अब भाई साहब आपकी जो लायबिलिटी है सीजीएसटी की 25, एसजीएसटी की 25, और आपने तो सीजीएसटी में कैश डिपॉजिट किया 20, ओके, और एसजीएसटी में भी समझ लो 20, एसजीएसटी में भी आपने 20,000 डिपॉजिट किया। तो अब ये जो है अगर मैं 20 20 डिडक्ट कर दूं तो भी फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड पेबल आएगा। तो अब मैं क्या ये कैश में दूं या फिर जो मैंने एक्स्ट्रा डिपॉजिट करके रखा आईजीएसटी में, इंटरेस्ट में, लेट फी में, तो ये जो मैंने एक्स्ट्रा डिपॉजिट करके रखा हुआ है, क्या मैं ये एक्स्ट्रा, जो मेरी एक्स्ट्रा लायबिलिटी आ रही है उसमें यूज कर सकता हूं क्या? तो यस, आप किसी भी माइनर हेड का, सुनिए, किसी भी माइनर हेड का बैलेंस ओके आप दूसरे माइनर हेड में शिफ्ट कर सकते हो, यानी आईजीएसटी का टैक्स का बैलेंस आप इधर शिफ्ट कर सकते हो, इंटरेस्ट का भी आप शिफ्ट कर सकते हो। आपको एक पीएमटी जीरो नाइन चालान फाइल करना पड़ेगा और पीएमटी जीरो नाइन चालान फाइल करके आपको जो ये बताना पड़ेगा कि आप शिफ्ट कर रहे हो, मतलब आप आईजीएसटी को नील कर रहे हो और उसमें का आप पांच हजार सीजीएसटी में, पांच हजार एसजीएसटी में शिफ्ट कर रहे हो, प्लस इंटरेस्ट का भी आप शिफ्ट कर रहे होगे तो इंटरेस्ट का भी कर सकते हो, दो हजार रुपए, एक एक हजार शिफ्ट कर दिया आपने, इधर बैलेंस बढ़ा दिया और अब ये बढ़ा हुआ बैलेंस आप आउटपुट टैक्स लायबिलिटी के लिए यूज कर सकते हो। इन सिंपल वर्ड, आप कोई भी मेजर हेड का बैलेंस, माइनर हेड का बैलेंस किधर भी कैश लेजर में शिफ्ट कर सकते हो। नॉट, नॉट ओनली दिस, आप अगर आपका डीडीपी होगा, सुनिए मेरी बात, अगर डीडीपी होगा और एक डीडीपी में कैश बैलेंस कम आ रहा है, दूसरे डीडीपी में कैश लेजर में पड़ा हुआ है, तो आप इस डीडीपी का बैलेंस दूसरे डीडीपी में भी शिफ्ट कर सकते हो, प्रोवाइडेड दैट आपके कोई आउटस्टैंडिंग ड्यूज नहीं होने चाहिए यहाँ पे। तो वो सिचुएशन में इसका बैलेंस दूसरे डीडीपी को भी शिफ्ट कर सकते हो। ये एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन थी और ये सेक्शन 49 था कि आप ओके।
आप डीडीपी में भी शिफ्ट कर सकते हो 25 4 5 है, और आप आपके कैश लेजर में भी शिफ्ट कर सकते हो। और कैसे शिफ्ट करोगे तो आपको किसी भी तरह से कोई भी माइनर हेड और मेजर हेड का शिफ्टिंग अलाउड है। ओके, तो लास्ट कंक्लूड करते हैं ई कैश लेजर को। तो ई कैश लेजर को अगर हम कंक्लूड करने जाए तो ई कैश लेजर में जो आप पैसा डिपॉजिट करोगे वो क्रेडिट होगा, जो पैसा आप डिपॉजिट करोगे वो क्रेडिट होगा। ओके, डिपॉजिट क्रेडिट होगा। ओके, और TDS TCS very important, TDS TCS अगर आपने कोई आपका कोई कट हुआ होगा तो वो कैश लेजर में क्रेडिट में आएगा, और इसका पैसा ओके आप लायबिलिटी पे करने के लिए आपका टैक्स होगा, इंटरेस्ट होगा, फीस होगा, तो उसके लिए यूज कर सकते हो। और बैलेंस अगर बचता है, क्योंकि आपने एक्स्ट्रा डिपॉजिट करके रख दिया कैश लेजर में और बाद में आपका बैलेंस बचता है, तो वो आप कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो या उसका रिफंड भी क्लेम कर सकते हो। आप कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो या उसका रिफंड भी क्लेम कर सकते हो। तो इस तरह से कैश लेजर के सारे पॉइंट्स मैंने कवर कर ली है। अब आते हैं ई क्रेडिट लेजर पे। तो ई क्रेडिट लेजर में ओके यहाँ पे पैसा आता कहाँ से, मतलब क्रेडिट कहाँ से जमा होता है, तो ये आपको सेल्फ असेस करना पड़ता है। Highlight this word, self assess करना पड़ता है। अब सेल्फ असेस करना पड़ता है मतलब क्या, आपके टू बी में आएगा, टू बी में इनपुट टैक्स अपडेट होगा, वो टू बी में इनपुट टैक्स अपडेट होने के बाद आपको जो है सेक्शन 16 ओके आईटीसी का कंडीशंस, उसके बाद में 17 ओके अपोर्शनमेंट, ब्लॉक क्रेडिट, उसके बाद में 18, 19, 20, 21 आईटीसी के सारे सेक्शंस अप्लाई करके के बाद जिसका क्रेडिट इस मंथ में मिलता है उसका क्रेडिट आप थ्री बी में क्लेम करोगे, और थ्री बी में जो क्रेडिट क्लेम करोगे, अवेल करोगे, वो आपके क्रेडिट लेजर को क्रेडिट होगा। आई रिपीट, वो आपके क्रेडिट लेजर को क्रेडिट होगा। ये समझ में आया कि आपको? ओके, तो ये हुआ सेल्फ असेस करना। टू बी में पहले आएगा, टू बी में फिर जिसके जिसके क्रेडिट्स मिलते हैं वो असेस करोगे। जो टू बी में नहीं आया पर आरसीएम है तो वो भी आप क्रेडिट क्लेम करोगे और वो जो है क्रेडिट आपके क्रेडिट लेजर में जमा होगा। लेकिन ख्याल रहे ओके, जो भी क्रेडिट आपका यहाँ पे सुनो, जो भी क्रेडिट आपका जमा हुआ आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में, वो ओनली आउटपुट टैक्स के लिए ही यूज किया जाएगा। जैसे कैश लेजर का पैसा, कैश लेजर में तो हमने पैसा डाला है, तो ये टैक्स के लिए, इंटरेस्ट के लिए, पेनल्टी के लिए या कोई भी पेमेंट के लिए यूज होगा। लेकिन क्रेडिट लेजर का पैसा, भाई साहब ध्यान से सुनना, क्रेडिट लेजर का पैसा ओनली आउटपुट टैक्स पेमेंट के लिए ही यूज किया जाएगा। तो अगर मैं एक छोटा सा टेबल बनाऊं तो जीएसटी, ओके, क्या tax due, tax due GST, क्या मैं कैश लेजर यूज कर सकता हूं जीएसटी के पेमेंट के लिए? यस। क्या मैं क्रेडिट लेजर भी यूज कर सकता हूं जीएसटी के पेमेंट के लिए? यस। लेकिन अदर ड्यूज हो गए तो सिर्फ मैं कैश लेजर ही यूज कर सकता हूं, क्रेडिट लेजर मैं यूज नहीं कर सकता। ओके, उसके बाद में क्रेडिट लेजर जब यूज करोगे तो उसका क्रेडिट यूटिलाइजेशन कैसे होगा? तो सेक्शन 49(5 रीड विद अदर सेक्शन कहता है कि सबसे पहले आप आईजीएसटी का क्रेडिट यूज करोगे, आईजीएसटी का credit against the payment of IGST, balance होगा तो आप एनी प्रोपोर्शन में, आई रिपीट, बैलेंस होगा तो आप एनी प्रोपोर्शन में सीजीएसटी और एसजीएसटी के लिए यूज कर सकते हो। ओके, आईजीएसटी एग्जॉस्ट होने के बाद, आई रिपीट, आईजीएसटी एग्जॉस्ट होने के बाद आप जो है सीजीएसटी का क्रेडिट यूज करोगे, सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में, बैलेंस होगा तो आईजीएसटी में। उसके बाद में एसजीएसटी या यूटीजीएसटी व्हाटएवर इट में भी एसजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में और बैलेंस होगा तो आईजीएसटी में। लेकिन क्रॉस क्रेडिट बिटवीन सीजीएसटी और SGST does not allowed. Okay, यानी सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रॉस क्रेडिट आपको अलाउड नहीं है। ओके, तो ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये हुआ कि आपका यूटिलाइजेशन किस तरह से होगा। उसके बाद में यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, अगर ये लेजर बना है तो क्या क्रेडिट होगा और क्या डेबिट होगा। आपको बता दूं क्रेडिट जो है यहाँ पे जो आपने सेल्फ असेस किया on the basis of to be वो होगा, और डेबिट सिर्फ टैक्स पेमेंट के लिए होगा, यानी क्रेडिट लेजर में भी use for payment of output tax only, बाकी पर्पस के लिए इसको डेबिट नहीं होगा। या कोई रिवर्सल करना है ITC, ITC रिवर्सल करना है तो वो डेबिट होगा। नाउ एक कॉन्सेप्ट है रिफंड, एक कॉन्सेप्ट है रिफंड। क्या हम इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का रिफंड क्लेम कर सकते हैं क्या? अब दोनों लेजर में डिफरेंस समझ लो। कैश लेजर का रिफंड बिल्कुल कभी भी कर सकते हैं, आपका एक्स्ट्रा पैसा है। अगर आपका पैसा एक्स्ट्रा है इंक्लूडिंग टीडीएस टीसीएस, कम ऑन सुनना, इंक्लूडिंग टीडीएस टीसीएस, अगर आपके कैश लेजर में पैसा एक्स्ट्रा है तो आप कभी भी उसका रिफंड क्लेम करो, गवर्नमेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन क्रेडिट लेजर का रिफंड सिर्फ दो ही केस में आता है, सुनना मेरी बात, क्रेडिट लेजर का रिफंड सिर्फ दो ही केस में आता है। ओके, पहला यहाँ पे क्रेडिट लेजर का जीरो रेटेड सप्लाई, यानी अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो और एक्सपोर्ट में आपने इनपुट्स इनपुट सर्विस यूज की तो 89.4 के फॉर्मूला के हिसाब से एक रूल 89.4 है, ओके, वो रिफंड चैप्टर में आता है जो ओके यहाँ पे रिफंड चैप्टर मतलब एक चैप्टर है फाइनल लेवल पे रिफंड, तो उसमें आता है। तो इट आपको जो इनपुट और इनपुट सर्विस का यहाँ पे ओके जो रिफंड मिलेगा ITC का उस फॉर्मूला के हिसाब से मिल जाएगा अगर आप एक्सपोर्ट करते हो। दूसरा inverted tax structure, sir inverted tax structure क्या होता है? अगर आपका output tax rate input tax rate से कम है, सुनना, आपका output tax rate input tax rate से कम है तो वो सिचुएशन में आपको रिफंड मिलता है। तो ये ITC के रिफंड दो ही केस में मिलते हैं, जीरो रेटेड सप्लाई और inverted tax structure. Register person deposit the amount erroneous refund sanction to along along with interest penalty, the amount erroneous refund shall be recredited to e-credit ledger. हाँ, तो अब समझ लो कोई उसने यहाँ पे क्रेडिट क्लेम किया और वो पता चला कि इरोनियस है, इरोनियस है तो डिपार्टमेंट ने कैंसिल कर दिया। अगर डिपार्टमेंट ने कैंसिल कर दिया तो वो उसको रिक्रेडिट हो जाता है। नहीं समझा सर, समझ लो इसने रिफंड एप्लीकेशन फाइल किया, इसको रिफंड ग्रांट हो जाता है। रिफंड अगर ITC का ग्रांट हो गया तो आपका ई क्रेडिट लेजर डेबिट हो गया, पर पता चला कि नहीं यार ओके ये गलत ग्रांट हुआ है तो इसको ओके गवर्नमेंट ने रिकवर कर लिया इससे, तो गवर्नमेंट ने अगर इससे रिकवर कर लिया तो जो इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर डेबिट हुआ था वो वापस क्रेडिट हो जाता है। ठीक है, तो ये देखा हमने जहां तक है इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से रिलेटेड। चलो अब थर्ड आते हैं इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर, थर्ड आते हैं इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर। चलिए अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर, आपकी लायबिलिटी ओके ये पढ़ के जाना किस ऑर्डर में आपकी लायबिलिटी यहाँ पे डिस्चार्ज होती है। इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर करता है कि जब भी आपके क्रेडिट लेजर और कैश लेजर में बैलेंस आएगा तो सबसे पहले आपको डिस्चार्ज करना पड़ेगा सेल्फ असेस टैक्स जो आपने खुद ही असेस किया था and other dues related to return of previous tax period. मतलब तुमने प्रीवियस टैक्स पीरियड में जीएसटीआर वन में जो आपने टैक्स बताया, बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि जीएसटीआर वन फाइल कर दिया, ओके, और थ्री बी फाइल ही नहीं किया और बाद में उनके कैश लेजर और क्रेडिट लेजर में पैसा आया, तो जो प्रीवियस टैक्स पीरियड में तुमने जीएसटीआर वन में सेल्फ टैक्स असेस किया था या अदर ड्यूज असेस किए थे, तो तुम्हारा जो कैश बैलेंस आया या क्रेडिट बैलेंस आया पहले वो लाइबिलिटी में एडजस्ट होगा, प्रीवियस टैक्स पीरियड में एडजस्ट होगा। फिर सेल्फ असेस जो आपने खुद असेस किया और other dues related to return of current tax period, फिर आपके कैश लेजर और क्रेडिट लेजर में बैलेंस बचता है तो करंट टैक्स पीरियड के उससे एडजस्ट होगा। और उसके बाद में उसके बाद में यहाँ पे any other amount payable under this act including demand और रिकवरी, बाकी फिर थर्ड जो होता है आपकी जो डिमांड या रिकवरीज होगी तो उसके अगेंस्ट में एडजस्ट किया जाएगा, उसके अगेंस्ट में एडजस्ट किया जाएगा। उसके बाद में utilization of electronic liability register, तो अब ये आपकी जो लाइबिलिटी है ये लाइबिलिटी इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर को डेबिट होती है, टैक्स इंटरेस्ट फीस डेबिट होता है, और कोई अदर ड्यूज होगा okay amount payable toward output tax होगा तो वो डेबिट होता है। अब ये डेबिट कैसे एडजस्ट होता है, तो पहले क्रेडिट लेजर एडजस्ट होता है फिर कैश लेजर एडजस्ट होता है। हाँ, पहले ये होता है और फिर ये होता है, तो आपका डेबिट इस तरह से एडजस्ट किया जाता है। Now certain liability only to be discharge through cash ledger, हाँ ये इंपॉर्टेंट पढ़ के जाना, कुछ लाइबिलिटी जो है ओनली कैश लेजर के थ्रू डिस्चार्ज होगी। Amount deducted under okay TDS, TDS और टीसीएस के लिए आप आईटीसी यूज नहीं कर सकते, ये तो कैश लेजर से ही, सामने वाले का टीडीएस टीसीएस काट रहा हो तो ये तो कैश लेजर से ही जाएगा। उसके बाद में रिवर्स चार्ज बेसिस के लिए आप क्रेडिट लेजर यूज नहीं कर सकते। कंपोजिशन स्कीम का पेमेंट होगा सेक्शन टेन का तो नहीं यूज कर सकते। और इंटरेस्ट पेनल्टी फी और एनी अदर अमाउंट होगा तो इसके लिए सिर्फ आप कैश लेजर ही यूज कर सकते हो, क्रेडिट लेजर इन पेमेंट के लिए आप यूज नहीं कर सकते, ये कैश लेजर के थ्रू ही होगा। Reduction of penalty, The amount of penalty imposed or liable to be imposed shall stand reduced partly or fully as the case may be if the taxable person makes the payment of tax, interest and penalty specified in the show cause notice or demand order, and electronic liability register shall be credited accordingly. Okay, यानी अगर आपके अगेंस्ट में नोटिस या डिमांड ऑर्डर आई होगी और आपने पे कर दिया होगा तो उतना आपके ओके यहाँ पे लेजर में लायबिलिटी रजिस्टर में कम कर दिया जाएगा। तो ये था रिगार्डिंग टू आपके रजिस्टर कैसे मेंटेन हो गया। अब दो बेटा दो रूल है, रूल 86A एंड रूल 86B। ओके, ये जो है मैंने आपको शायद आईटीसी चैप्टर में दिए थे, रूल 86A और 86B जो आपके आईटीसी पे रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं। रूल 86A क्या कहता है, commissioner having reason to believe ITC available in electronic credit ledger has fraudulently availed or is ineligible may restrict the utilization of ITC till following situation get corrected. Okay, अगर कमिश्नर को ऐसा लगा तो कि आपने आईटीसी गलत लिए है, सेक्शन 16, 17, 18 के हिसाब से आपने आईटीसी नहीं लिए, या फिर कमिश्नर को ऐसा लगा कि आपने इनएलिजिबल आईटीसी ले लिए, तो वो आपका आईटीसी यूटिलाइजेशन को रोक देगा, आईटीसी यूटिलाइजेशन को रोक देगा, फ्रीज कर देगा।
ओके, कौन कौन सी सिचुएशन में ये सिचुएशन लर्न करके जाना, कब उसको लग सकता है कि आपने फ्रॉडुलेंटली लिए, तो टैक्स इनवॉइस और डेबिट नोट और other issued by non existent supplier और RP not doing the business from registered places. आपने ऐसे सप्लायर के इनवॉइस पे ITC लिया जो एग्जिस्टेंस में ही नहीं है, या जो प्लेस वो प्लेस ऑफ बिजनेस बता रहा है वो प्लेस ऑफ बिजनेस पे उसका बिजनेस ही नहीं है, सो डमी फेक इनवॉइस हो सकता है, तो वो आपका इसका यूटिलाइजेशन रोक देगा। या विदाउट रिसिप्ट ऑफ गुड्स और सर्विस और बोथ, ये सेक्शन 16 की एक कंडीशन है कि ITC तभी मिलते हैं जब आपको गुड्स और सर्विसेज रिसीव हुई। अब आपको गुड्स और सर्विसेज रिसीव ही नहीं हुई तो फिर आप ओके वो गलत ITC कहा जाएगा, इनएलिजिबल ITC कहा जाएगा और उसका यूटिलाइजेशन ऑफिसर रोक सकता है। Next, ITC avail in respect of tax which has not been paid by the supplier. आपके सप्लायर ने टैक्स नहीं पे किया और वो टैक्स नहीं पे किया मतलब थ्री बी नहीं फाइल किया, अगले साल के सितंबर एंड तक, अगर आपको याद होगा तो अगले साल के सितंबर एंड तक आपके सप्लायर ने अगर थ्री बी नहीं फाइल किया होगा तो उसका ITC ऑफिसर रोक सकता है। या RP taking ITC is not existence और not doing the business from register place, या जो ITC ले रहा है वही फेक है, जो लेने वाला है वही फेक है, वो, वो बिजनेस नहीं कर रहा है। या not in possession of tax invoice और डेबिट नोट, या आपने ऐसे गुड्स और सर्विस के ITC ले लिए जिसके टैक्स इनवॉइस या डेबिट नोट आपके पोजीशन में नहीं है, तो ये रिस्ट्रिक्शन रहेगा और ये रिस्ट्रिक्शन वन ईयर तक कंटिन्यू रहेगा। ये हमने रूल ये पढ़ के जाना कौन कौन सी सिचुएशन में 86 ए के रिस्ट्रिक्शन लग सकते हैं। 86 बी का एक रिस्ट्रिक्शन है आपके ITC पे। अब 86 बी का क्या रिस्ट्रिक्शन है आपके ITC पे, तो थोड़ा इसको समझ लेना। वो क्या कहता है, एक डायग्राम से समझाता हूँ। Let's take example month of April. Okay, ये मंथ ऑफ अप्रैल में आपका इनपुट्स कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस आपने लिया, इनवर्ड सप्लाई है, ओके, और आपका आउटवर्ड सप्लाई है। ओके, ये मंथ में समझ लो केस वन लेते हैं। केस वन में आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में ओपनिंग बैलेंस 2 लाख है और अप्रैल का ITC आपका 9 लाख का आया। अज्यूम अप्रैल का ITC आपका 9 लाख का आपने लिया, टोटल ITC आपके पास 11 लाख आया। अब केस वन ये लेते हैं कि आपका इस मंथ का टैक्सेबल सप्लाई का, ध्यान सुनना, ओके, आपका इस मंथ का टैक्सेबल टर्न सप्लाई का टर्नओवर 45 लाख हुआ। तो अब ये रूल 86 बी कहता है कि जो रजिस्टर्ड पर्सन जिसका यहाँ पे value of taxable supply excluding exempt supply excluding zero rated supply, value of taxable supply जो है उसका यहाँ पे बिलो 50 लैक्स होगा, तो एक्सक्लूडिंग एग्जाम्प्ट या ZRS बिलो 50 होगा तो उसको ये कंडीशन अप्लीकेबल नहीं होगी, यानी रूल 86 बी का रिस्ट्रिक्शन अप्लीकेबल नहीं होगा। मतलब क्या? मतलब देखो, restriction of rule 86 B not applicable. Restriction क्या है? रिस्ट्रिक्शन में आगे बताऊंगा क्या है। मतलब ये हुआ कि मतलब ये पूरा ITC यूज कर सकते हैं। समझ लो इसका टैक्सेबल सप्लाई कितना था, टैक्सेबल सप्लाई 45 लैक्स, 45 लैक्स का 18% उसका टैक्स आ रहा है 8.1, तो वो 8.1 के लिए क्या अपना पूरा ITC यूज कर सकते हैं क्या? यस, उसके पास 11 लाख का ITC है। अगर उसके पास 11 लाख का ITC है तो पूरा का पूरा ITC यूज कर सकता है और बैलेंस कैरी फॉरवर्ड कर सकता है। इसके ITC यूटिलाइजेशन पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा और ये पूरा ITC यूज करेगा। लेकिन लेकिन समझ लो टैक्सेबल सप्लाई की वैल्यू अगर उस मंथ की, जो मंथ का हम कैलकुलेट कर रहे हैं, अगर टैक्सेबल सप्लाई की वैल्यू 50 लाख के ऊपर है, एक्सक्लूडिंग एग्जाम सप्लाई, यस मतलब एग्जाम सप्लाई या जीरो रेटेड सप्लाई, इसको छोड़ के टैक्सेबल सप्लाई की वैल्यू 50 लाख के ऊपर है, तो वो सिचुएशन में रूल 86 का रिस्ट्रिक्शन अप्लीकेबल हो जाएगा। और रूल 86 का रिस्ट्रिक्शन क्या कहता है? रूल 86 का रिस्ट्रिक्शन ये कहता है कि आउटपुट टैक्स आपका जो भी आएगा, समझ लो आपकी टैक्सेबल वैल्यू 52 लाख थी, 52 लाख का और ओके आपका टैक्स आया 9.36 लाख, तो अगर आपका ITC, अगर आपका ITC 9.36 से ज्यादा है, मतलब एक्सेस है, 9.36 तो एग्जांपल के लिए लो, आपके पास एक्सेस ITC पड़ा हुआ है, ज्यादा ITC है, इवन दो आपके पास ज्यादा ITC होगा, लेकिन आप 99% ऑफ आउटपुट टैक्स, सुनना, 99% ऑफ आउटपुट टैक्स से ज्यादा ITC यूज नहीं कर सकते हैं, मतलब 1% आपको कैश लेजर में पे करना पड़ेगा। तो आप आउटपुट टैक्स का 99% ही यूज कर पाओगे, बाकी का आपको पे करना पड़ेगा। मतलब आपके पास इनफ बैलेंस होने के बाद भी, समझ लो आपके पास 11 लाख बैलेंस होने के बाद भी आप सिर्फ यूज कर सकते हो 99%, ओके, बाकी का ITC कैरी फॉरवर्ड करो, आप कैरी फॉरवर्ड करो, लेकिन हमको 1% तो भी आपको कैश में देना पड़ेगा। ये रिस्ट्रिक्शन अप्लीकेबल हो जाएगा। इसके कुछ एक्सेप्शंस है, वो एक्सेप्शंस आपके नोट्स में मैंने दिए हैं। इनकम टैक्स आपने पे किया होगा, रिफंड आ रहे होंगे, जो भी है मैंने नोट्स में दिए, वो एक्सेप्शंस आपने पढ़ लेना। तो ये था रूल 86 बी। अब बेटा इस बार अगर एग्जाम में पढ़ के जाना है तो सेक्शन 50 डिले पेमेंट ऑफ टैक्स, इसके ऊपर थोड़ा अच्छा खासा वर्क करके जाना। इसके ऊपर सेक्शन 50 पे ओके आप थोड़ा अच्छा खासा यहाँ पे ओके प्रॉब्लम सॉल्व करके जाना, कैलकुलेशन करके जाना, एग्जाम में आ सकता है। तो चलो सेक्शन 15 जो है मैंने यहाँ बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो इसके आगे जो है सेक्शन 50 ओके डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो मेरे पास एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग है और वो एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग से हम डिस्कस करेंगे। और उसके बाद में हमारा ये चैप्टर पेमेंट ऑफ टैक्स जो सबसे ईजीएस्ट चैप्टर है वो हमारा बहुत अच्छे से खत्म हो जाएगा। I hope आपको रिवीजन पसंद आएगी, और पसंद आई तो आपको क्या करना है आपको सबको पता है। चलिए तो देखते हैं सेक्शन 50, ये इंपॉर्टेंट प्रोविजन रहेगी, interest on delay payment of tax. देखो भाई, आपने टैक्स कब देना चाहिए? अगर आप मंथली स्कीम में होगे, मंथली स्कीम में होगे और क्यूआरएमपी स्कीम में होगे, अगर आप मंथली स्कीम में होगे तो अगले महीने के 20 तारीख तक जब आपका जीएसटीआर 3 भी देना है, और क्यूआरएमपी स्कीम में होगे तो आपको टैक्स मंथली देना है और अगले महीने के 25 तारीख तक, ओके, यानी रिटर्न क्वार्टरली जाएगा पर पेमेंट मंथली जाएगा। अगर पहले दो, first month, okay, second month तो अगले महीने की 25 तारीख, और थर्ड मंथ तो थर्ड मंथ में जब आप जीएसटीआर 3 भी दे रहे हो, जीएसटीआर 3 भी दे रहे हो, फिर वो हो सकता है 22 तारीख, हो सकता है 24 तारीख, ओके, तो जो आपकी जीएसटीआर 3 बी की डेट होगी वो डेट, तो यहाँ पे 20 तारीख अगले महीने की और यहाँ पे 25 25 या फिर थर्ड मंथ की लायबिलिटी जब आप जीएसटीआर 3 भी दे रहे हो तब आएगा, तो वो आपकी ड्यू डेट रहेगी। तो अगर आपने ड्यू डेट में पेमेंट नहीं किया क्योंकि आपकी कैश लेजर की लायबिलिटी आ रही थी और आपने पेमेंट नहीं किया, तो 18% पर एनम से आपको इंटरेस्ट लगाया जाएगा। इसके प्रॉब्लम सॉल्व करके जरूर जाना। ओके, और 18% पर एनम कब से, तो next day will be started from the date following the due date of payment. जो भी आपकी ड्यू डेट होगी उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट होगा, till the actual payment of tax आपको इंटरेस्ट लगाया जाएगा। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वो क्या, okay, provided that interest on tax payable shall be levied on that portion of tax that will be debited to electronic cash ledger. मतलब, मतलब ये हुआ कि आपकी ग्रॉस लायबिलिटी है, आपकी ग्रॉस लायबिलिटी है, ध्यान से सुनना, और आपकी ग्रॉस लायबिलिटी है 50 लाख रुपए, 50 लाख रुपए, जिसमें से ITC जो है आपका वो है 30 लाख रुपए, यानी आपकी जो ओके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से देना आएगा, सॉरी इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से, तो जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से देना आएगा वो कितना आएगा भाई, वो आएगा 20 लाख रुपए। तो जो आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट करना है उस पर इंटरेस्ट आएगा, यानी आपके ग्रॉस लायबिलिटी पे नहीं आएगा। ये 20 लाख रुपए ओके पे इंटरेस्ट आएगा इंटू 18% इंटू जो भी नंबर ऑफ डेज होगा। समझ लो आप 20 दिन लेट हो गए तो 20 डिवाइडेड बाय 365 अगर, तो इस तरह से आपका इंटरेस्ट निकाला जाएगा। लेकिन इसका एक और मीनिंग देखो, और क्या मीनिंग देखो, देखो भाई आपकी दो लायबिलिटी थी, एक लायबिलिटी जो थी वो आपकी आउटपुट टैक्स की लायबिलिटी थी, ओके आउटपुट टैक्स की लायबिलिटी थी, लायबिलिटी थी, और एक दूसरा आरसीएम की आपकी लायबिलिटी थी, भाई आरसीएम में रिवर्स चार्ज, पर वो इनवर्ट सप्लाई की लायबिलिटी थी। अब आपकी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी जो है वो है 50 लाख, ओके, और आपका आरसीएम है 5 लाख रुपए, ओके, आपका आरसीएम है 5 लाख रुपए। तो ऐसे सिचुएशन में ध्यान से सुनिएगा, 5 लाख रुपए, तो ये तो आपको मालूम है आपका जो ITC है वो आप ITC यूज करना है, तो आप आरसीएम पेमेंट के लिए यूज नहीं कर सकते। आपके पास 30 लाख का ITC है तो 30 लाख का ITC आप सिर्फ आउटपुट टैक्स में यूज कर सकते हैं। मतलब क्या, मतलब आपको 20 लाख रुपए इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट करना है, ई कैश लेजर को ओके आपको डेबिट करना है 20 लाख प्लस 5 लाख आरसीएम के डेबिट करने हैं, ओके ये 5 लाख आरसीएम के डेबिट करने हैं। तो इन शॉर्ट आपकी जो लायबिलिटी आएगी, हाँ ये ITC में आपका आरसीएम का भी ITC कवर हो गया है, ठीक है। इन सिंपल वर्ड आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से कितना पे करना है, तो आपको 25 लाख पे करना है, तो ये 25 लाख पे इंटरेस्ट निकाला जाएगा। इसलिए एग्जाम में लिखते वक्त नेट लायबिलिटी वर्ड मत यूज करना, क्योंकि नेट लायबिलिटी मतलब फिर हुआ वो, वो तो ये हुआ 20 लाख ही हुआ, आपकी नेट लायबिलिटी नहीं। एग्जाम में वर्ड यूज करना कि जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट किया जाएगा, मतलब आपकी आउटपुट नेट टैक्स लायबिलिटी, प्लस आरसीएम, ये दोनों का मिला के ओके जो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट होगा उस पर इंटरेस्ट निकाला जाएगा अगर वो आपने ड्यू डेट को पे नहीं किया। डन डना डन डन। इस तरह से हमारा सेक्शन 50 भी खत्म होता है। मजा आ गया आपको? यस और नो? बोलिए जोर से, यस और नो।
आ जाइए बेटा, एक बहुत अच्छा चार्ट मैंने बनाया हुआ है और एक एक लाइन बहुत अच्छे से समझ लो यहाँ पे। ओके, और ये बाद में आपको ड्रॉ करना है आज के आज, अभी के अभी, नहीं तो बहुत पछताओगे। ओके, और इसका स्क्रीनशॉट आपको निकालने के लिए मैं टाइम दूंगा। सेक्शन 50 जो बात करता है वो बात करता है इंटरेस्ट लायबिलिटी। वैसे सेक्शन 50 बहुत सारे सेक्शन में यूज किया गया है और रूल्स में यूज किया गया है। सेक्शन 50 में आज के स्टेटस में अब दो इंटरेस्ट लायबिलिटी आपके सामने आएगी। सेक्शन 51 में रीड भी सेक्शन 52 एंड सेक्शन 53 में। तो आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी सेक्शन 51 उसमें ही 2 जो टाइम पीरियड के बारे में बताता है और सेक्शन 53 में आएगी। सेक्शन 51 जो आपके ऊपर इंटरेस्ट लगाता है वो payment of tax after due date, after due date मतलब आपका जो आउटपुट टैक्स है, आउटपुट टैक्स है प्लस आरसीएम वाला टैक्स है जो आपको पे करना है, अगर आपने ड्यू डेट के बाद पे किया तो इंटरेस्ट लगाता है। और सेक्शन 53 जो अभी नया है ये इंटरेस्ट कब लगाता है? ये जब okay ITC wrongly availed and utilise, wrongly availed and utilise, तब इंटरेस्ट लगाता है। चलिए हम पहले सेक्शन 51 को आप नोट्स में से भी मेरे साथ पढ़ सकते हो। सेक्शन 51 में मैं अब ड्यू डेट क्या होती है, पेमेंट की ड्यू डेट क्या होती है उसके बारे में समझ लो, क्योंकि ड्यू डेट के बाद आपने पे किया तो इंटरेस्ट लग जाएगा। अगर आप मंथली स्कीम में होगे और आप क्यूआरएमपी स्कीम में होगे, अगर आप मंथली स्कीम में होगे तो आपका due date of payment of tax रहता है due date of return. Actually GST law में due date of payment of tax ऐसा अलग डेट दिया ही नहीं है। उन्होंने कहा है अगर आप प्रॉपरली सेक्शन पढ़ो यहाँ पे रिटर्न के, तो जो आपका ड्यू डेट ऑफ रिटर्न होगा वही आपका date of payment of tax होगा, because return can not be submitted, okay I repeat, return can not be submitted without payment of tax. तो जनरल सेंस में आपका जो due date of payment monthly scheme में होगा तो ट्वेंटिएथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, अगर एक्सटेंशन दिया होगा तो extension, but generally twentieth of next month आपका ड्यू डेट ऑफ रिटर्न माना जाएगा। Done, due date of return माना जाएगा, तो ये ट्वेंटिएथ ऑफ नेक्स्ट मंथ में कवर हो जाएगा। चलिए, और अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम में होगे, सुनो, अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम में होगे तो due date as follows. Okay, first month की ड्यू डेट क्यूआरएमपी स्कीम अगर आपको याद होगी तो पहले मंथ की ड्यू डेट होती है twenty fifth of next month, second month का पेमेंट आपको ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ में देना पड़ता है, और थर्ड मंथ का जब आप रिटर्न फाइल कर रहे हो तब, अगर आपको याद होगा तो। इन शॉर्ट, इन शॉर्ट मेरा ये कहना है कि अगर आपने टैक्स पे किया, अगर मंथली स्कीम में 20 तारीख के बाद अगर आपने टैक्स दिया तो इंटरेस्ट लगेगा, और क्यूआरएमपी स्कीम में पहले मंथ का टैक्स, क्यूआरएमपी क्या होता है, क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट, तो पहले मंथ का टैक्स 25 तारीख के बाद दिया तो इंटरेस्ट लग जाएगा। सेकंड मंथ का टैक्स अगले महीने के 25 तारीख के बाद दिया तो इंटरेस्ट लग जाएगा उतने पोर्शन पे, और थर्ड मंथ का टैक्स यहां पे ओके जो रिटर्न की डेट है उसके बाद दिया तो इंटरेस्ट लग जाएगा। ठीक है, अब ये तो ड्यू डेट्स मैंने बताई नॉर्मल स्कीम और क्यूआरएमपी स्कीम में। अब मैं आगे जो बात करने जा रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो क्या कहते हैं, if tax paid after due date, ऊपर जो ड्यू डेट बताई है, including the reason of late filing of return in GSTR 3B, मतलब ओके मैंने ऐसा क्यों लिखा including late filing of return? First case में तो आपका रिटर्न लेट हुआ तो टैक्स पेमेंट लेट होता ही है, ओके, यानी आपका टैक्स पेमेंट लेट जो हुआ बिकॉज आपने रिटर्न ड्यू डेट को नहीं दिया जीएसटीआर 3B में। और सेकंड केस में क्या होगा, सेकंड केस में आपको रिटर्न क्वार्टरली देने पड़ते हैं, क्वार्टरली देने पड़ते हैं, ओके। तो ऐसे केस में हो सकता है कि ट्वेंटी फिफ्थ आपकी मिस होगी due date, okay twenty fifth miss हो गई तो भाई ड्यू डेट में नहीं दिया, या फिर आपने रिटर्न लेट दिया, इसलिए हो सकता है कि ड्यू डेट मिस होगी पेमेंट की, या फिर आपने सिंपल वर्ड में कहूं तो आपने यहां पे जो है रिटर्न रिटर्न लेट फाइल किया हो, उसके वजह से late payment late payment of tax हुआ। तो if tax is paid after due date including the reason of late filing of return in GSTR 3B, क्योंकि 3B लेट फाइल कर रहे इसलिए लेट हो गया, पर ये जो 3B आपने फाइल किया okay before proceeding under section 73 74, मतलब क्या आपका रिटर्न लेट हुआ पर 73 74 की प्रोसीडिंग आपको लागू नहीं हुई, show cause notice, demand order, okay show cause notice, demand order वगैरह, 73 74 फाइनल लेवल पे आगे show cause notice demand order आता है, फाइनल लेवल पे आता है, ठीक है। तो सेवन अगर प्रोसीडिंग चालू नहीं हुई होगी, लेट्स टेक एग्जांपल, आपका ओके रिटर्न का ड्यू डेट था अप्रैल का 20 में और आपने जून जुलाई में लेट कर दिया, पर अप्रैल का रिटर्न आपने जून में दिया या जुलाई में दिया और आपके अगेंस्ट में कोई नोटिस नहीं आई तब तक, तो लॉ कहता है कि अगर आपके अगेंस्ट में प्रोसीडिंग 73 74 की नहीं चालू हुई होगी और जस्ट रिटर्न लेट हुआ है, तो वो केस में इंटरेस्ट पे होगा, रेट होगा 18% पर एनम। रेट क्या होगा? 18% पर एनम। कितने अमाउंट पे इंटरेस्ट दिया जाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इंटरेस्ट दिया जाएगा amount payable by debiting electronic cash ledger, मतलब आपकी net tax liability plus RCM. Sorry बेटा, यहाँ एक मिनट एक मिनट, कुछ गड़बड़ हुई है, ये इधर उधर हो गया चार्ट, जस्ट मिनट।
हाँ, आपकी net tax liability plus RCM मतलब क्या, इन सिंपल वर्ड आप जस्ट रिटर्न के लिए लेट हो गए और जिसके वजह से आपका टैक्स भी लेट हो गया, तो आपको 18% का रेट लगेगा। और आपकी नेट लायबिलिटी, नेट मतलब क्या, total tax minus credit, minus credit के बाद जो नेट बचा, ओके, प्लस आरसीएम, क्योंकि आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को डेबिट उतना ही करते हो जो नेट आता है, तो नेट प्लस आरसीएम डेबिट करते हो, तो net tax liability plus RCM, okay, उतना आप डेबिट करोगे, ओके, और उतने ही अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा। पीरियड, पीरियड कब से स्टार्ट होगा? Next day after due date, मतलब आपकी ड्यू डेट 20 तारीख होगी तो 21 तारीख से चालू होगा। अगर आपकी ड्यू डेट क्यूआरएमपी स्कीम में 25 होगी तो 26 से चालू होगा। थर्ड मंथ की ड्यू डेट आपकी ट्वेंटी सेकंड ट्वेंटी फोर्थ है तो ट्वेंटी, ओके, कुछ स्टेट में ट्वेंटी सेकंड है, कुछ स्टेट में ट्वेंटी फोर्थ है, तो ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी फिफ्थ से चालू होगा। मतलब next day after due date till the date of payment of tax, ये इंटरेस्ट लगेगा। तो एक मिनट फिर से, आपने लेट इसलिए पे किया क्योंकि रिटर्न लेट जा गया आपका, पर प्रोसीडिंग चालू नहीं हुई, 73 74 की नोटिस वगैरह नहीं आई, तो आपका इंटरेस्ट 18% पर एनम आपके net tax liability plus RCM जो डेबिट होता है इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर को उतने पे ही लगेगा। लेकिन, लेकिन वो प्रोविजो कहते हैं if tax is paid after due date because of late filing of return in GSTR three B, और वो जो लेट फाइल किया वो आफ्टर प्रोसीडिंग ऑफ सेक्शन 73 74, मतलब क्या, मतलब ये कि ड्यू डेट निकल गई थी, सुनो ध्यान से, ड्यू डेट निकल गई थी रिटर्न के, और रिटर्न भी लेट हो गया, उसके पहले नोटिस आ गई 73 74 की, उसके पहले नोटिस आ गई, और नोटिस आने के बाद मैं रिटर्न दे रहा हूं, आई रिपीट, नोटिस आने के बाद मैं ओके यहाँ पे रिटर्न दे रहा हूं, तो यहाँ पे भी इंटरेस्ट लगेगा 18% पर एनम से, लेकिन ये इंटरेस्ट ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी पे लगेगा। क्यों? क्योंकि नोटिस आ चुकी थी, अब नोटिस आ चुकी थी और उसके बाद आप जीएसटीआर थ्री भी दे रहे हो, तो ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी पे ये इंटरेस्ट लगेगा। ओके, नोटिस के पहले आपने रिटर्न दे दिया ड्यू डेट के बाद, पर नोटिस के पहले तो 18% net tax liability plus RCM. अगर नोटिस आ गई 73 74 में, प्रोसीडिंग चालू हो गई और उसके बाद आप रिटर्न दे रहे हो, तो फिर ग्रॉस टैक्स लायबिलिटी ITC का आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। और ओके, टैक्स कब से? तो next day after due date till the date of payment of tax. ये तो था सेक्शन 51 में आपकी tax liability for output tax कैसे आएगा। अब आते हैं ये अमेंडमेंट पे, सेक्शन 53 अब क्या कहता है, वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर क्वेश्चन आने के आपको यहाँ पे पूरा चांसेस है। देखिए सेक्शन 53 ये कहता है ITC wrongly availed and utilise. अब ये एंड का मतलब क्या होता है? एंड का मतलब ये होता है कि अगर आपने गलती से ITC ले लिया, रॉन्गली अवेल्ड मतलब क्या कि भाई one of the condition for ITC under section 62 की इनवॉइस और डेबिट नोट आपके पोजीशन में होना चाहिए, बिना इनवॉइस के ITC ले लिया, या आपके टू बी में अपडेट नहीं हुआ और आपने ITC ले लिया, या फिर गुड्स और सर्विसेज रिसीव नहीं हुई और आपने ITC ले लिया, लॉट के केस में फर्स्ट लॉट पे ITC ले लिया, या फिर आपने 180 डेज, हाँ 180 डेज वाला याद रखना, 180 डेज में पेमेंट नहीं किए और ITC ले लिया, जबकि 180 डेज में पेमेंट नहीं किया और ITC कंटिन्यू कर लिया, एग्जाम सप्लाई का ITC कंटिन्यू लिया, कोई भी रीजन की वजह से जहां आपको ITC नहीं मिलना चाहिए था वहां अवेल कर लिया। गवर्नमेंट कहती है अवेल करो कोई दिक्कत नहीं, ओके अवेल कर दो कोई दिक्कत नहीं। हमें दिक्कत तब से चालू हो जाएगी जब आप वो रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC यूटिलाइज करोगे, रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC यूटिलाइज करोगे। मतलब क्या, या दो सिचुएशन क्रिएट होती है। पहली, अगर आपने इफ रिवर्सल और payment is done before utilization, मतलब आपने जो ITC रॉन्गली किया ओके यूज नहीं किया उसका पहले रिवर्स कर दिया, पहले रिवर्स कर दिया या पेमेंट कर दिया आपने उसका, ओके डेबिट कर दिया इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा। ओके तो गवर्नमेंट कहना कहना है कि ठीक है ना, ओके रॉन्गली गलत कभी कभी अवेल करना ठीक है, पर यूटिलाइज मत करना। यूटिलाइज किया तो हमें दिक्कत है उसके, अगर तुमने अवेल किया और रिवर्स कर दिया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन आपने रॉन्गली अवेल करके उसको यूटिलाइज भी कर लिया, रॉन्गली अवेल करके उसको यूटिलाइज भी कर लिया तो फिर लगेगा इंटरेस्ट। और इंटरेस्ट क्या रेट से लगेगा? 24% पर एनम से आपको इंटरेस्ट लगाया जाएगा, 18 नहीं भाई, 24% से इंटरेस्ट लगाया जाएगा। अच्छा ओके, इंटरेस्ट का कि, किस पे लगाया जाएगा? To the extent of amount wrongly utilise. अब समझ लो आपने रॉन्गली अवेल किया 1 लाख, पर उसमें का यूटिलाइज किया 30,000, तो इंटरेस्ट 1 लाख पे लगेगा या 30,000 पे? 30,000 पे। ओके, जितना आप रॉन्गली यूटिलाइज करोगे टू that extent he interest लगेगा, 30,000 पे इंटरेस्ट लगेगा। अच्छा, इंटरेस्ट कब से लगेगा? तो इंटरेस्ट लगेगा from the date of utilization, जिस दिन अवेल किया तब से नहीं। समझ लो अप्रैल का मैंने क्रेडिट अवेल किया, अप्रैल का क्रेडिट मैंने अवेल किया। ओके, अवेल करना मतलब क्या होता है? अवेल करना मतलब तुमने जीएसटीआर थ्री बी में क्लेम किया, तो मैंने क्लेम कर दिया ओके अप्रैल का मई में, और वो रॉन्गली जो अवेल किया मैंने यूटिलाइज किया जून में, जुलाई में, अगस्त में, व्हाटएवर, तो जब मैं उसको यूटिलाइज करूंगा वहां से इंटरेस्ट लगेगा। एक बार बोलो मेरे साथ फिर से, जब मैं यूटिलाइज करूंगा वहां से इंटरेस्ट लगेगा till the date of reversal और पेमेंट। जब तक मैं उसको रिवर्स नहीं करता हूं, जब तक मैं पेमेंट नहीं करता हूं, क्योंकि रॉन्गली लिया हो मुझे रिवर्स करना है। अब मैंने यूटिलाइज कर लिया तो ओके वहां से इंटरेस्ट जब तक मैं उसको रिवर्स नहीं करता हूं। अब इसमें भी डेट ऑफ यूटिलाइजेशन उन्होंने थ्रू एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेन किया है, डेट ऑफ यूटिलाइजेशन कैसे निकालना, और इसके लिए मैं प्रॉब्लम आगे लूंगा, बहुत अच्छा प्रॉब्लम लूंगा, आपको समझ जाएगा। ओके देखिए वो क्या कहते हैं, If balance in electronic credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed on account of payment of tax through return, मतलब क्या कि अगर आपका इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का बैलेंस बैलेंस आपने जो रॉन्गली अवेल क्रेडिट किया, इसका ये अभी ऐसा नहीं समझ में आएगा आपको, प्रॉब्लम से ही समझ में आएगा। अगर आपका जो बैलेंस है ओके वो बैलेंस जितना आपने रॉन्ग अवेल किया, कितना अवेल किया था रॉन्ग 1 लाख, और आप टैक्स के लिए यूज कर रहे हो, और अब बैलेंस 1 लाख के नीचे गया, मतलब आपने यूज कर लिया वो क्रेडिट जो रॉन्गली अवेल था। जब तक आपका बैलेंस 1 लाख के ऊपर है तब तक आपका 1 लाख वैसा का वैसा इंटैक्ट है, यूज नहीं हुआ। पर जैसे ही आपका बैलेंस ओके जो रॉन्गली अवेल 1 लाख है उसके नीचे गया तो फिर ओके तो फिर आपको इंटरेस्ट लगना चालू हो जाएगा और आपका डेट ऑफ यूटिलाइजेशन बोले, बोला जाएगा, ड्यू डेट ऑफ रिटर्न जब आपने यूज किया, okay due date of return, okay जो मंथ का, जो मंथ में आपने यूज किया उसका रिटर्न का ड्यू डेट और actual date of filing of return whichever is earlier, actual date of filing of return which is earlier. Okay, पहली बात तो दिमाग में रखो, आपको अवेलमेंट नहीं, यूटिलाइजेशन। जो मंथ में आपने यूटिलाइज किया वो मंथ का ड्यू रिटर्न का ड्यू डेट या actual date of filing return whichever is earlier लिया जाएगा और वहां से इंटरेस्ट लागू होगा। एग्जाम्पल से और क्लियर समझेगा, वेट फॉर दैट। और उसके बाद में if balance in credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed, okay, balance in electronic credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed on account of any other reason, the date of utilization, मतलब वो टैक्स पेमेंट की नहीं भाई, कोई दूसरे दूसरे पेमेंट है, कोई पुराना डिमांड ऑर्डर वगैरह है उसका पेमेंट है, तो अगर कोई दूसरा रीजन होगा तो date of utilization is the date of debit to electronic credit ledger, date of debit to electronic credit ledger. अब ये दो वाला पार्ट यहां अच्छे से समझ लो। पहले तो आप ये चार्ट जो है, ये चार्ट आपको आज के आज बनाना है और ये चार्ट जो आप आज के आज बनाओगे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पहले फुल स्क्रीनशॉट ले लो, ओके, पहले फुल स्क्रीनशॉट ले लो और बाद में हाफ हाफ ले लो, क्योंकि फुल में अगर कोई वर्ड नहीं दिखा तो हाफ हाफ में आपको हेल्प होगा। ओके, पूरा स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। और ये आपको आज ही बनाना है, समझे क्या आप? चलिए अब हाफ हाफ ले लो सो दैट आपको थोड़ा क्लियर वर्ड्स समझेंगे यहाँ पे। और आपको आज आज ही बनाना है ये चार्ट, समझ समझ कर, समझ समझ कर। अब हो सकता है बेटा आपके नोट्स में, ध्यान से सुनिएगा, आपके नोट्स में या मैंने क्लास जो लिया होगा तो हो सकता है यहाँ पे मैंने कैलकुलेशन 24% पर एनम से किए हो, लेकिन आपको अकॉर्डिंगली अब करेक्शन कर लेना है। ओके, यहाँ इंटरेस्ट जो है 24% पर एनम से नहीं लगेगा, आपको करेक्शन करना है और वो इंटरेस्ट 18% पर एनम से लगेगा। आई रिपीट, इंटरेस्ट आपको 18% पर एनम से लगेगा सेक्शन 50 सबसेक्शन 3 का। और ये जो इंटरेस्ट है ओके आपको 18% से किस तरह से कैलकुलेट करना है मैं आपको आगे बताऊंगा। डन, यहां तक क्लियर? यहां तक क्लियर?
चलो चलिए बेटा, अब नीचे टेबल पे आ जाओ, आप नीचे टेबल पे आ जाओ। आपको सेक्शन 50 रीड विथ रूल 88B, रूल में थोड़ा और चीज क्लैरिफाई किया है। और देखो क्या, अब देखो इंटरेस्ट जो है यहां पे, सुनो, इंटरेस्ट जो है यहां पे तीन तरीके से लगाए गए हैं। 88B सबसेक्शन 1 रीड विथ मतलब सेक्शन 50 में मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं, साथ साथ में रूल 88B भी दिया है। If tax has been belatedly paid through credit balance on account of delay filing of return, on account of delay filing of return before commencement of proceeding under section 73 और 74, सिंपल वर्ड में ये 73 74 बाद में देखेंगे, ओके, ये अभी अभी कोई रिलेवेंट नहीं है, पहले समझ लो। अगर आपका, सुनो, आपका बीलेटेड पेमेंट है और आपका टैक्स मतलब आउटपुट टैक्स, और ये आउटपुट टैक्स का बिलेटेड पेमेंट है, तो सेक्शन 50 सबसेक्शन 1 में क्या रेट, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है बेटा? 18% पर एनम। कब से आपको इंटरेस्ट लगेगा? Interest to be paid for a period of delay in filing said return beyond the due date up to date of filing GSTR 3B, यानी next day after due date till the date of filing your GSTR 3B and till the date of payment. Okay, यानी आपका इंटरेस्ट जो लगेगा वो आपका नेक्स्ट डे से कैलकुलेट होगा, और कितना अमाउंट पे टैक्सेबल होगा, तो जो आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करोगे, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करोगे मतलब net tax payable after ITC plus tax under RCM, tax under RCM. Okay, तो उतने अमाउंट पे आप यहां पे पे करोगे, ठीक है, डन। चलो अब नहीं, ये तो समझ, ये तो सिंपल था, सेक्शन 50 सबसेक्शन 1 का इंटरेस्ट। ओके, आप जो है यहां पे नेक्स्ट डे से पे करोगे और नेक्स्ट डे से जो पे करोगे आप आपकी net GST liability plus RCM जो पेमेंट आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के थ्रू करोगे। यहां तक समझ में आया? चलिए next 88B2, in all other cases where interest is payable on delay payment of tax under section 51, uh, read with, okay, यहाँ पे Read with section 77 and section 78, sorry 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 section 70 यहां लिख दो, section 73 and section 74, the amount of tax which remains unpaid, okay यहां पे देख लेना, the amount of tax which remains unpaid यानी आपके ग्रॉस अमाउंट पे, आपके ग्रॉस अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा, ग्रॉस अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा, ओके, और वो 18% पर एनम से लगेगा और next day after due date. पर अगर आप सीए इंटर में हो, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप सीए इंटर में हो तो आपको ये 73 74 पढ़ने की जरूरत नहीं है, मतलब 88B2 ये आप क्रॉस कर सकते हो। इवन ओके 88B2 आप क्रॉस कर दो क्योंकि सेक्शन 73 74 आपके सिलेबस में नहीं है। अगर केस 73 74 का लगा होगा तो आपको इंटरेस्ट ग्रॉस अमाउंट पे लगेगा, तो ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन अब देखिएगा नेक्स्ट आओ, ये जो टेबल का थर्ड पार्ट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और यहां पे ओके, यहां पे देखो, if interest is payable on ITC wrongly availed and utilized, ये आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। If interest is payable on ITC wrongly availed and utilized, तो देखो period from the date of which utilization of such wrongly availed credit, okay देखो wording sir, period from the date of utilization of such wrongly availed ITC till the date of reversal of such credit और payment of tax in respect of such amount, okay आपको इंटरेस्ट देना है। और अगर आपने रॉन्ग, जितना रॉन्गली अवेल्ड एंड यूटिलाइज किया उस पे आपको 18% पर एनम से देना है। हो सकता है आपके बुक पे मैंने पढ़ाया और 24% पर एनम, पर 24 नहीं, क्या रेट से देना है आपको 18%। यहां पे आप करेक्शन कर लो और ये 18% पर एनम से आपको कैलकुलेट करना है। ओके, नोटिफाइड रेट, ये आपको करेक्शन यहां पे करना है। चलिए, तो ये 18% पर एनम से आपको कैलकुलेट करना है। यहां तक क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट, अब, अब आ जाओ आप नेक्स्ट डिस्कशन पे। ये जो एक्सप्लेनेशन है, ओके, ये एक्सप्लेनेशन देखिएगा, ठीक है। अब ये क्या कहता है देखो, ITC wrongly availed shall be constitute to have been utilized when balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed, underline, fall below the amount of ITC wrongly availed, and the extent of such utilization of ITC shall be the amount by which balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed. Sir underline के अलावा कुछ समझ में नहीं आया तो ठीक है ना, मैं पढ़ाने वाला हूं ना आपको। Next, date of utilization of such ITC shall be taken to be as under.
If balance in e credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed on account of payment of tax through said return, the date of utilization of such ITC shall be earlier of date on which return is due to furnish or actual date of filing return. उस दिन डेट ऑफ यूटिलाइजेशन माना जाएगा। B, when balance in e-credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed in all other cases, बाकी अगर रिटर्न की केसेस अदर केसेस होगी, the date on which utilization of such ITC shall be the date of debit to date of debit to electronic credit ledger. All other cases मतलब वो सिचुएशन में आपका जो बैलेंस है रिफंड दे दिया, रिफंड के वजह से डेबिट कर दिया। सर ये कुछ भी समझ में नहीं आया, ओके मैं बैठा हूं, समझेगा समझेगा। ओके सर यहाँ या, यहाँ तक हमने अंडरलाइन किया उतना ही इनफ है, अंडरलाइन किया उतना ही समझ में आया तो इनफ है, ठीक है। चलो ये दोनों पॉइंट मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूं। अब आ जाओ, आपके नोट्स में मैंने एक प्रॉब्लम दिया हुआ है और ये प्रॉब्लम पे आ जाओ, ठीक है, ये प्रॉब्लम पे आ जाओ। ये प्रॉब्लम आपकी सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, ठीक है। आ गए ये प्रॉब्लम पे, स्टेप बाय स्टेप अब मेरे साथ चलना है आपको, ठीक है। ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम ओके, आपके पुराने नोट्स में मैंने कुछ भी दिया होगा, इग्नोर इट, इग्नोर इट, और आपके नोट्स में ऐसा करेक्टेड प्रॉब्लम होगा तो ये आपको फॉलो करना है। एक बार मेरे साथ स्टेप बाय स्टेप देख लो, ओके, और ये जो है आपको फॉलो करना है। देखो मंथ है अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ठीक है। Opening balance in electronic credit ledger, मेरा अप्रैल में ओपनिंग बैलेंस मेरे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर का कुछ भी नहीं था, नील था, ठीक है, यहां तक समझ गया। ओपनिंग बैलेंस नील था। एलिजिबल ITC मतलब मुझे अप्रैल महीने के जो भी मैंने परचेस किए होंगे inputs, capital goods, input service, तो जिसको मैं एलिजिबल है मैं ले सकता हूं, ऐसे सात लाख रुपए थे। और ITC रॉन्गली अवेल मतलब ऐसे कुछ जो ब्लॉक क्रेडिट में हो गए, सुनो, ऐसे कुछ जो ब्लॉक क्रेडिट में हो गए या एग्जाम में या कोई भी रीजन की वजह से मुझे ITC नहीं मिलते हैं, आई रिपीट, कोई भी रीजन की वजह से मुझे ITC नहीं मिलते हैं, ऐसे मैंने गलती से पचास हजार और क्लेम कर लिए, अवेल कर लिए। तो टोटल मैंने अप्रैल में जब मेरा जीएसटीआर थ्री बी फाइल किया तो मैंने सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का ITC क्लेम कर लिया, ठीक है, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड का ITC क्लेम कर लिया। अब अप्रैल महीने का मेरा आउटपुट टैक्स जो आया वो सेवन लाख रुपीस आया। सुनो, अप्रैल महीने का मेरा आउटपुट टैक्स कितना है, सेवन लाख। तो मेरे पास ITC क्लेम किया हुआ है सात लाख पचास हजार और सेवन लाख मेरा जो है आउटपुट टैक्स लायबिलिटी आया।
मेरी रिटर्न की ड्यू डेट थी 20 मई और मैंने एक्चुअल रिटर्न भी 20 मई को फाइल किया। रिटर्न की ड्यू डेट भी 20 मई को है और एक्चुअल रिटर्न भी मैंने 20 मई को फाइल किया, ठीक है। अब एक एक मंथ लेते चलते हैं, ठीक है, और ये टेबल के नीचे का भी प्रोविजन पढ़ लेते हैं। Determine the date from when interest is applicable in above cases. Also calculate the amount of interest if wrongly availed and utilized. ITC is reversed in September return, मतलब ITC रिवर्स किया गया 20 अक्टूबर को। अगर रॉन्गली कोई ITC लिया होगा तो 20 अक्टूबर को वो रिवर्स किया गया। Calculate the amount on which interest is payable under rule 88B. Read with section 53. Read with section 53. ठीक है, चलो अब मैं एक एक मंथ लेता हूं तो आपको समझ में आएगा। आंसर में अप्रैल में मेरा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी 7 लाख था, मेरे पास क्रेडिट कितना था 7,50,000। तो आंसर में ओके मेरा जो क्लोजिंग बैलेंस है क्रेडिट का, अब देखो यहां बदल जाएगा, तो मेरे क्रेडिट 7,50,000 थे, आउटपुट टैक्स 7 लाख था, मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस 50,000 था। मैंने रॉन्गली कितना अवेल किया था 50, और बैलेंस भी कितना है 50। मतलब ओके ये जो रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC ये शॉर्ट नहीं हुआ। एक बार मुंह घुमा के बोलो, ये रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC उतना का उतना पड़ा हुआ है, शॉर्ट नहीं हुआ। मतलब ये माना जाएगा कि अभी तक मैंने यूज नहीं किया, ये माना जाएगा कि अभी तक मैंने यूज नहीं किया, और अभी तक मैंने यूज नहीं किया तो ऐसे केस में ओके मुझे इंटरेस्ट तब लगेगा अगर मैं रॉन्गली अवेल्ड एंड यूटिलाइज करूं, रॉन्गली अवेल्ड एंड यूटिलाइज करूं। तो अगर यहां पे माना गया कि मैंने, क्योंकि मेरा 50,000 जो रॉन्गली अवेल्ड है अभी तक शॉर्ट नहीं है, उतना क्लोजिंग बैलेंस है, तो ऐसे केस में मैंने अभी तक यूज नहीं किया तो क्या मुझे इंटरेस्ट लगेगा? तो मुझे अप्रैल में कोई भी इंटरेस्ट ITC का नहीं लगेगा एट द रेट 18% पर एनम। यहां तक समझा होगा तो अप्रैल का ए टाइप करो, यहां तक समझा होगा तो अप्रैल का ए टाइप करो फटाफट, ठीक है, ओके डन। फिर आते हैं हम मई में, ओके फिर आते हैं हम मई में। अब ये जो है ये बैलेंस, ये देखो ये रॉन्गली अवेल्ड हुआ। बहुत सी बार तो ऐसा होता है कि मेरे अकाउंटेंट ने ले लिया और हमको 3-4 महीने बाद पता चलता है अरे यार इसका तो क्रेडिट मिलता नहीं था, तूने क्लेम कर लिया। अब ये जो है 50,000 नेक्स्ट मंथ में ओपनिंग बैलेंस बना, ओके नेक्स्ट मंथ में ओपनिंग बैलेंस बना 50,000 रुपए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ओके यहां पे अब नेक्स्ट मंथ में जब ओपनिंग बैलेंस बना, अभी तक मैंने रिवर्स नहीं किया क्योंकि ये रिवर्स मैंने 20 अक्टूबर को किया हुआ है, तो वो मई में भी कंटिन्यू रहा। मई के एलिजिबल ITC थे मेरे 5 लाख के, समझे आप? मई के एलिजिबल ITC थे 5 लाख के, डन। अब मेरा मई का टोटल ITC हुआ वो ओपनिंग बैलेंस और एलिजिबल 5 लाख। क्या मैंने मई में कोई रॉन्गली अवेल किया? नहीं, मई में कोई भी मैंने रॉन्गली अवेल नहीं किया हुआ है। ओके, तो कोई दिक्कत नहीं। टोटल मेरा कितना हो गया? 5,50,000। मई की आउटपुट टैक्स लायबिलिटी मेरी 5 लाख, तो मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस 50,000। तो मैंने जो रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC आज भी 50 वैसे का वैसा पड़ा हुआ है, वो अभी तक शॉर्ट नहीं हुआ है, वो अभी तक शॉर्ट नहीं हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं, मुझे इंटरेस्ट नहीं लगेगा, क्योंकि इंटरेस्ट तभी लगेगा जब मैं उसको यूज करूंगा, इंटरेस्ट तभी लगेगा जब मैं उसको यूज करूंगा। मैंने यूज किया ही नहीं तो अभी तक मुझे इंटरेस्ट नहीं लगेगा। ओके, यूटिलाइज तभी बोला जाएगा जब ये शॉर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे बताओ, ओके मैं समझा क्या आपको? ओके मैं समझा क्या आपको? डन। चलो मैं समझा होगा तो एम टाइप कीजिएगा फटाफट। उसके बाद में नेक्स्ट, अब आ गया जून। ये 50,000 बैलेंस जून में कैरी फॉरवर्ड हुए। अब ये जो 50,000 का बैलेंस जून में कैरी फॉरवर्ड हुआ और उसके ऊपर जून में कैरी फॉरवर्ड हुआ और उसके ओके फिर मैंने 3 लाख का ITC लिया, टोटल मेरे पास 3,50,000 का ITC हो गया। अब मेरी जून की आउटपुट टैक्स लायबिलिटी 3,30,000 थी। अब 3,30,000 में मैंने ITC यूज कर लिया तो मेरे पास क्लोजिंग बैलेंस 20 हो गया। मतलब क्या? मतलब जो रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC वो शॉर्ट हो गया, और वो शॉर्ट टू दैट अमाउंट, कितने अमाउंट से शॉर्ट हुआ? 30,000 से। तो जितने अमाउंट से शॉर्ट हुआ उतने अमाउंट से आपको इंटरेस्ट लगेगा। तो 30,000 से शॉर्ट हुआ तो मुझे इंटरेस्ट 30,000 पे लगेगा। तो देखो क्या अब अगर आप आंसर देखोगे तो क्या अप्रैल मई में मुझे इंटरेस्ट लगेगा क्या? नहीं, क्योंकि मैंने रॉन्गली अवेल तो किया था पर यूटिलाइज नहीं किया, और जब तक मैं यूटिलाइज नहीं करूंगा तब तक मुझे इंटरेस्ट नहीं लगेगा। पर क्या मुझे जून में लग जाएगा क्या इंटरेस्ट? यस, जून में कितने अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा? 30,000 पे इंटरेस्ट लगेगा। जून में मुझे इंटरेस्ट कितने अमाउंट पे लगेगा? 30,000 पे लगेगा। चलो यहां तक मुझे समझ में आ गया, ठीक है। अब ये जो जून में 30,000 पे मुझे इंटरेस्ट लगेगा, ये कब से लगेगा, कौन सी डेट के लगेगा? तो अब सेक्शन 50 सबसेक्शन 3 में रीड विथ रूल 88B3, okay, interest जो है आपका कब से लगेगा? तो इंटरेस्ट जो है date of filing, due date of return और date of actual return which is earlier. मतलब आपकी लास्ट डेट ऑफ रिटर्न 20 तारीख है।
अगर आपने 20 तारीख या उसके पहले रिटर्न एक्चुअल हो सकता है, आप 18 को भी रिटर्न दे सकते हो, 17 को भी दे सकते हो, तो दोनों डेट में से विच इज अर्लियर उस दिन से आपका इंटरेस्ट चालू होगा। तो मेरी ड्यू डेट 20 तारीख है, मैंने एक्चुअल 20 तारीख को ही दिया है, तो मेरा इंटरेस्ट यहाँ पे 20 तारीख से चालू हो जाएगा। ओके, विच इज अर्लियर, तो दोनों में विच इज अर्लियर में ओके 20 जो है ओके अर्लियर होगा, तो मेरा एक्चुअल इंटरेस्ट 20 तारीख से चालू होगा। मतलब क्या हुआ, मतलब अब सर तो 20 से होगा या 21 से? नहीं, ओके यहाँ पे जो इंटरेस्ट की डेट होगी डेट ऑफ यूटिलाइजेशन, और डेट ऑफ यूटिलाइजेशन जो है वो ड्यू डेट, नेक्स्ट डे नहीं, नेक्स्ट डे नहीं, date of utilization, date of return और due, sorry due date of return या actual filing return which is earlier. तो ऐसे केस में आपको ट्वेंटी फर्स्ट से मत लेना, जिस दिन आपने यहाँ पे ओके विच इज अर्लियर आया रिटर्न का वहां से लेना, यानी आपका जो है 20 जुलाई से, नेक्स्ट डे से नहीं। देखो delay payment of output tax होगा सेक्शन 50 सबसेक्शन 1 का, तो वहां नेक्स्ट डे से लेना, और रॉन्गली अवेल और यूटिलाइजेशन का होगा तो विच एवर इज अर्लियर जो डेट आई वो, तो 20 जुलाई से आपका इंटरेस्ट चालू होगा। और ये आपने ओके रिवर्स या पे कब किया, 20 अक्टूबर को, तो 20 जुलाई से 20 अक्टूबर, तो 20 जुलाई यानी 20 को भी कंसीडर कर लेना, तो जुलाई के हो जाते हैं यहाँ पे 12 दिन, आई रिपीट लो कैलकुलेटर, जुलाई के हो जाते हैं 12 दिन, अगस्त के हो जाते हैं 31। ओके कैलकुलेटर लो देखते हैं यहाँ पे। ओके तो जुलाई के हो गए 12 प्लस अगस्त के हो गए 31, सितंबर के हो गए 30 प्लस अक्टूबर के हो गए, एक मिनट, जुलाई के 12 प्लस 31 प्लस जुलाई अगस्त सितंबर के 30 प्लस अक्टूबर के 20, तो यहाँ पे 93 डेज। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि नेक्स्ट डे से नहीं लेना है आपको, डेट ऑफ यूटिलाइजेशन से ही लेना है। तो 93 डेज का 18% पर एनम से ओके डिवाइडेड बाय 365 1376 राउंड अप करके आपका आ जाएगा। ये समझा क्या बेटा? अगर जून समझा होगा तो जे टाइप कीजिएगा। तो यहाँ पे पचास हजार रुपये लगेगा या जितना शॉर्ट हो गया उतना, तो जितना शॉर्ट हो गया, कितने से शॉर्ट हो गया, 30,000 से शॉर्ट हो गया, तो जितना शॉर्ट हुआ उतने से लगेगा। यहां तक समझा क्या? चलिए अब आगे, ये बीस हजार का बैलेंस आगे कैरी हुआ 20,000, एलिजिबल क्रेडिट 6 लाख रुपए है। ओके आगे कैरी हुआ, एलिजिबल क्रेडिट 6 लाख रुपए है, टोटल 620 हो गया।
इसमें से मेरी आउटपुट में मैंने सिक्स टेन यूज कर लिया, आउटपुट में सिक्स टेन यूज करने के बाद मेरे पास बैलेंस दस हजार रहा, तो अब मेरा और कितना शॉर्ट हो गया, अब शॉर्ट फोर्टी मत कर लेना, ठीक है, उसमें से थर्टी का तो इंटरेस्ट हमने ले लिया पूरा, अब वापस जो है वो शॉर्ट हो गया टेन, तो ये टेन पे इंटरेस्ट लगेगा। अब टेन पे इंटरेस्ट लगेगा कौन से मंथ का, जुलाई। इंटरेस्ट कब से लगेगा, due date of return actual. आपकी ड्यू डेट थी बीस तारीख और आपने एक्चुअल रिटर्न दिया अठारह तारीख, तो whichever is earlier, okay, whichever is earlier, तो ऐसे सिचुएशन में आपका अर्लियर अठारह तारीख है, तो आपको जो है यहां पे एटीन्थ अगस्त से, यानी जुलाई का इंटरेस्ट देखो तो एटीन्थ अगस्त से तो बीस अक्टूबर का दस हजार रुपए पे एटीन परसेंट पर एनम से इंटरेस्ट लगेगा। अगर आप नंबर ऑफ डेज देखोगे तो वो सिक्सटी फोर डेज हो जाएंगे, ओके, सिक्सटी फोर डेज हो जाएंगे। यहां तक समझा क्या? तो ये जुलाई, ये हुआ बेटा जुलाई, तो सिक्सटी फोर डेज का आपको इंटरेस्ट यहां पे देना है, डन, ओके। उसके बाद में अब ये दस हजार रुपए वापस कैरी फॉरवर्ड हुए अगस्त में, टोटल पांच लाख दस हजार हुआ, फाइव लाख एलिजिबल ITC, और पूरा का पूरा यूज हो गया, मतलब ओके आपने अगस्त में ये दस हजार रुपए भी यूज कर लिए, तो आपको वो दस हजार रुपए पे अगस्त से इंटरेस्ट लगेगा। यानी जब जब जितना जितना यूज करोगे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, जब जब जितना जितना यूज करोगे उतने पे इंटरेस्ट लगते जाएगा। तो ये दस हजार रुपए पे आपको okay no doubt whichever is earlier, आपकी ड्यू डेट थी बीस तारीख और आपने रिटर्न दिया पच्चीस को, लेट दिया, विचेवर इज अर्लियर, तो ये बीस तारीख से तो आपको इंटरेस्ट लगना चालू हो जाएगा। तो ये बीस सितंबर से लेके बीस अक्टूबर थर्टी वन डेज का इंटरेस्ट आपको लग जाएगा ऑन that ten thousand eighteen percent per annum. ये सब समझने में बहुत आसान है। अगस्त, अगस्त समझा क्या? अगस्त समझा होगा तो ए टाइप कीजिएगा, ओके। तो ये अब आपका एक सवाल आ सकता है कि सर हो सकता है कि आगे के मंथ में हमारे ITC बढ़ गए, बढ़ गए, देखो यानी आपका अब बीस आया था, ओके, हो सकता है आपके ITC बढ़ गए होंगे, बढ़ गए होंगे तो फिर इंटरेस्ट नहीं आएगा क्योंकि सफिशिएंट बैलेंस है। यानी जब तक आपका यहाँ पे बैलेंस वो रॉन्गली जो ट्वेंटी थाउजेंड है, सुनो ये जो रॉन्गली ट्वेंटी थाउजेंड है, देखो पहला आपने तीस हजार यूज कर लिया, उसका इंटरेस्ट तो लगेगा क्योंकि वो यूज ट्रिगर हो गया, पर बाद में अगर आपके ITC बढ़ जाते हैं, समझ लो यहाँ एलिजिबल ITC छह लाख पचास हजार है, तो ये बीस वैसे ही पड़े, अभी यूज नहीं किया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, फिर आगे बढ़ जाते हैं तो वैसे ही पड़े, पर कभी अगर फ्यूचर में बीस हजार से शॉर्ट हो गए, बीस हजार से भी शॉर्ट हो गए, तो जितना आप यूज करोगे उतना इंटरेस्ट लगेगा। I hope you understood, I hope you understood. तो चलिए।
ये था regarding to calculation of interest. अब आपको ये वाला पॉइंट समझ में आएगा, अब आपको ये वाला पॉइंट समझ में आएगा। देखो, ITC wrongly availed shall be considered to have been utilized when balance in e credit ledger. कब बोला जाएगा कि आपने यूटिलाइज किया? When balance in e credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed. जब भी आपका बैलेंस क्रेडिट लेजर का जितना रॉन्गली अवेल्ड था उससे कम जाएगा, बढ़ते जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, इंटरेस्ट नहीं लगेगा, पर जैसे ही उससे कम हो जाएगा, जितना आपने यूज किया उतना इंटरेस्ट लगते जाएगा। And to the extent of such utilization of ITC, मतलब आपको टोटल 50 भी नहीं लगेगा, टू द एक्सटेंट जितना जितना आप यूज करोगे, आई रिपीट, जितना जितना आप यूज करोगे टू दैट एक्सटेंट उस मंथ का आपको अप्लीकेबल ओके इंटरेस्ट लगेगा। ये समझा क्या? ये समझा होगा तो वन टाइप करो, ये समझा होगा तो वन टाइप करो। पहली बात तो ओके, अगर आपने रॉन्गली अवेल किया हुआ ITC जो है उससे आपका बैलेंस शॉर्ट हुआ तो ही आपको इंटरेस्ट लगेगा। दूसरा, दूसरा जितना शॉर्ट होगा उतना ही लगेगा, ओके, उतना ही लगेगा। अच्छा, नेक्स्ट, डेट ऑफ यूटिलाइजेशन कब बोलना, ओके, कब बोलना कि आपने रॉन्गली यूटिलाइज किया, तो वो कहते हैं if balance in e credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed on account of payment of tax through said return, the date of utilization of such ITC shall be earlier of due date or actual date of filing return which is earlier. अब समझ जाएगा आपको, अब समझ जाएगा। ये बेटा क्लास का फायदा होता है, मतलब कभी-कभी कुछ हमको सेल्फ स्टडी से इंसाइट नहीं मिलता है, लेकिन अब हर वर्ड आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि आपका इंटरेस्ट जिस दिन यूटिलाइज किया उस दिन से, नेक्स्ट डे से नहीं, जिस दिन यूटिलाइज किया उस दिन से लगेगा। कब कहा जाएगा कि आपने यूटिलाइज कब किया है, तो वो ड्यू डेट ऑफ रिटर्न और actual date of filing return which is earlier, ये समझा होगा। और बी, बी जो है when balance in e credit ledger fall below the amount of ITC wrongly availed in other cases, बहुत सी बार रॉन्गली रिफंड की डेबिट हो जाती है एंट्री वगैरह, तो जिस दिन डेबिट हुआ उस दिन, तो चलो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पहला वाला ओके जो है हमारे डिस्कशन के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये आपको अगर क्लॉज ए समझा होगा तो ए बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपने देख लिया, ए समझा होगा तो फटाफट क्लॉज ए टाइप करो, छोटा ए टाइप करो। तो इन दिस वे हमने यहां पे जो है ओके सेक्शन 50, 50 सबसेक्शन 3 रूल 88 बी हमने यहां पे देखा। ठीक है दोस्तों, चलो।